नमस्कार साथियों, तो द्वितीय पारी का पेपर आपका कैसा हुआ? और जैसा कि आपको विदित होगा, हिंदी का जो पेपर है बहुत ही सरल पेपर आया। पहले वाले पेपर से भी ये थोड़ा सरल था, इसका थोड़ा सा स्तर कम रहा है। देखिएगा, पहला जो प्रश्न है आपके समक्ष, किसी के कथन को उद्धृत करते समय किस विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। पहली बात तो देखो, यहाँ पर ये जो शब्द लिखा है ये गलत लिखा है, पर ये अब शुद्ध अशुद्ध में नहीं पूछा है तो चल सकता है। आ, तो किसी के भी कथन को आप जैसा का जैसा लिखते हैं तो उस समय हम जिस विराम चिन्ह का प्रयोग करते हैं वह विराम चिन्ह होता है अवतरण चिन्ह। क्या हो जाएगा? अवतरण चिन्ह। तो आपका ये पहला सही है। अगला प्रश्न देखिएगा, असंगत विकल्प का चयन कीजिए। इसमें आपको ढूंढना है असंगत कौन सा है। वह आया और मैं गया, कारणार्थक क्रिया विशेषण, वह बार बार चीखता है, कालवाचक क्रिया विशेषण, रमा तेज दौड़ती है, रीतिवाचक क्रिया विशेषण, राम ऊपर कमरे में है। अब प्रश्न पूछोगे कहाँ है? ऊपर, तो स्थानवाचक हो गया। रीतिवाचक कैसे दौड़ती है? तेज, ये स्थानवाचक सही हो गया। कालवाचक कब चीखता है? बार बार। और ये जो है ये समुच्चय बोधक अव्यय है, और आने पर दो वाक्यों को, दो पदबंधों को जोड़ने का काम करते हैं। तो ये कारणार्थक क्रिया विशेषण ये गलत लिखा हुआ है, इसकी जगह दूसरा होना चाहिए। आंसर नंबर ए सही होगा। अगला सवाल देखिएगा, हाँ आ, अगला सवाल है अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिएगा। अब इसमें से अशुद्ध ढूंढना है। चुनर ओढ़ कर आओ, बिल्कुल ठीक है। मेरा स्वास्थ्य ठीक है, ये भी बिल्कुल सही वाक्य है। पुस्तक में चिन्ह मत लगाओ, और इसमें मेरी आयु 40 वर्ष है। अब आप देखना, इस अगर प्रश्न को परीक्षा में डिलीट करना हो तो भी पूरी पूरी संभावना है, ये प्रश्न डिलीट होने की संभावना में है। मैं कारण बताता हूं, क्योंकि यहां पर अगर वाक्य को शुद्ध अशुद्ध की दृष्टि से देखा जाए तो आपका ये वाक्य सही होगा, ये बिल्कुल अशुद्ध है। आयु पूरे जीवन काल को कहते हैं, यहाँ आना चाहिए अवस्था शब्द आना चाहिए। परंतु एक और शब्द है जो पूर्णतः गलत लिखा है चिन्ह, तो ये प्रश्न आपका जो है डिलीट होना चाहिए और पूरी संभावना है प्रश्न डिलीट होगा। कारण अगर दोनों में से आरपी, अगर चयन बोर्ड उत्तर मानेगा तो वो बी मान सकता है, क्योंकि इस शब्द को वो सही मान ले, पर वाक्य कौन सा अशुद्ध है पूर्णतः, तो ये बी वाक्य गलत हो जाएगा, ये चिन्ह भी गलत है, तो ये दोनों वाक्य जो है गलत है, डिलीट होने के पूरे पूरे चांस है। देखिएगा अगला सवाल, जिसका पालन दूसरे ने किया हो उक्त वाक्यांश के लिए उचित एक शब्द होगा। जो दूसरा पालन करता है, पर का मतलब होता है दूसरा पराया। मैंने आपको उपसर्ग पढ़ाते समय बताया था, पर का हमेशा ध्यान रखना कि दूसरा या पराया। ये फगुआ तो क्या है, एक लोक नाट्य है। परोक्ष किसको कहते हैं? आंखों के सामने निरुपम जिसकी उपमा नहीं हो। बिल्कुल विकल्प आपका सी सही होगा।
अगला देखिएगा, संधि विषयक संगत विकल्प का चयन कीजिए। एक ऐसा विकल्प ढूंढिए जो संगत है। वधूधन उक्ति, ये दीर्घ संधि का उदाहरण है। देखो ये तो गलत है, यहाँ पर जो सही होना चाहिए ऊ की मात्रा कैसी होनी चाहिए, दीर्घ होनी चाहिए, इसलिए ये तो गलत। फिर मातृधन उपदेश कल ही हमने पढ़ा था, बिल्कुल यण संधि का उदाहरण है। कल विशाल मेगा मार्ट वालों के जो कक्षा हुई थी उसमें मौज कर दी, सारे संधि के संधि के सवाल एक दिन में पढ़ाए हुए में से आ गए। बाकी जिनको महीना भर पढ़ाया उनको तो पता नहीं याद ही है या नहीं। अगला देखिएगा, अभिधन आगत गलत, यण संधि का उदाहरण है, कल पढ़ा था, सही शब्द बन जाएगा अभ्यागत, गलत है। और विधन ईक्षण, ईक्षण में मात्रा कैसी आती है, बड़ी, यहाँ सही है, पर गड़बड़ कहाँ है, यहाँ, ये ईक्षण में मात्रा कैसी होती है, बड़ी, तो आपका सही सवाल होगा बी। चलिएगा, साफ नहीं दिख रहा है, अरे साफ नहीं दिख रहा सुन लो ना तुम, क्या साफ दिखना। चलिएगा अगला सवाल, आ, ये हो गया वन थ्री सिक्स पे देखो, मैं आपको उत्तर बोल रहा हूं, ध्यान रख लेना, अभी ध्यान देंगे। अगला सवाल है, किस विकल्प में निजवाचक सर्वनाम का प्रयोग नहीं हुआ? निजवाचक कर्ता स्वयं अपने लिए करता है, मैं आप ही चला जाऊंगा, मैं खुद ही चला जाऊंगा, ये मैंने आपको तरीका बताया, आपकी जगह क्या लगाओ खुद, ये तो निजवाचक है। मैं यह कार्य अपने आप कर लूंगा, मैं यह कार्य खुद कर लूंगा, ये भी निजवाचक। श्याम अपना खाना खुद बनाता है, खुद बनाता है मतलब ये भी निजवाचक सर्वनाम। आप कहेंगे तो बताऊंगा, ये हो जाएगा आपका मध्यम पुरुष। क्या हो जाएगा, मध्यम पुरुष होगा, आप कहेंगे तो ही बैठूंगा, ये जो है निजवाचक का नहीं है। अगला असंगत विकल्प को ढूंढिए। यहां पर आप देखोगे ब ओष्ठ्य भी है, घोष भी है, अल्प प्राण भी है, तीनों की पालना कर रहा है, याद रखना। और ई अग्र स्वर भी है, संवृत स्वर भी है, और ये अवृतमुखी भी है क्योंकि इसके उच्चारण में वृत्त नहीं बनता, ये भी बात सही है। यह तालव्य भी है, अल्प प्राण भी है, घोष भी है, ये भी बिल्कुल सही है। स जो है वो याद रखना आप मूर्धन्य तो है, कैसा है, मूर्धन्य। फिर स जो है ये यहाँ पर ध्यान रख लेना, स जो है महाप्राण होता है, क्या होता है, महाप्राण। और दूसरा जो स है सघोष होता है, अघोष नहीं, तो विकल्प डाई डी जो है वो असंगत की दृष्टि से। अगला सवाल देखिएगा, गुलर का फूल होना मुहावरे का अर्थ। गुलर का फूल देखना कभी-कभी ही दिखाई देता, रोज नहीं दिखाई देता है, तो सही आंसर जो होगा इसका ये हो जाएगा न दिखाई पड़ना। अगला, शुद्ध शब्दों, शुद्ध शब्दों का युग्म है, मिष्टान होता है मैथिली शरण, कल ही बात की थी इस शब्द के बारे में और आ गया। अगला शब्द देखिएगा, कौन सा शब्द कर्मधारय समास का उदाहरण नहीं है? कर्मधारय में विशेषता बताई जाती है, शुभ अवसर शुभ है जो अवसर, सदाचार सत है जो आचार कर्मधारय है, तीव्र गेत तीव्र है जो वेग, ये भी किसका है, कर्मधारय का। आत्ममगन ये तत्पुरुष समास का उदाहरण है, और तत्पुरुष की अगर कहानी पढ़ेंगे तो ये अधिकरण में चला जाएगा, इसमें आएगा मैं, क्या आ जाएगा, मैं।
और आंसर सही होगा आपका बी। चलिएगा, तो मैं उम्मीद करता हूं पहली पारी से दूसरी पारी का जो पेपर था उससे बहुत सरल पेपर था और कोई भी ऐसा प्रश्न नहीं था जिसको आपको करने में कोई कठिनाई आए, जो हमने कक्षा में पढ़ा था वही। तो धन्यवाद, मैं उम्मीद करता हूं आप सभी का पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा।
नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Pathshala Classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। आज के दोनों ही पेपर में मैथ्स का जो सेशन रहा बहुत ही आसान रहा। मैथ्स के सेकंड पारी में जो क्वेश्चंस आए हैं सारे के सारे क्वेश्चन आपको बुक में कराए भी हैं। बुक में से एज इट इज क्वेश्चन आए, आपको पहले भी कहा था पेपर देने के बाद भी चेक कर लेना, ऐसा कोई क्वेश्चन मैथ्स में नहीं आया जो आपको नहीं कराया हो। मैराथन क्लास हुई हमारी, इससे पहले दो क्लासें हुई हैं, एक भी ऐसा सवाल नहीं है जो पेपर में ऐसा हो कि जो आपको नहीं कराया गया हो। सेम नंबरों के साथ भी क्वेश्चन मैच है, अगर आप दोनों पुरानी क्लासें आगे और चेक कर लें। चलिए देखिए आज के क्वेश्चन में जो मैथ्स का शुरू हो रहा है, 119 नंबर क्वेश्चन है पहला,
अरे देख के बता फोन में।
119, 119 नंबर।
अरे ये चेंज कर दी पीडीएफ।
देखिए मैथ्स की शुरुआत हो रही है यहाँ से।
सर एक मिनट रुको सर, यहीं पे है।
116 नंबर क्वेश्चन आपके सामने, पहला जनसंख्या का question, as it is book में क्वेश्चन लिखा है, केवल नंबर चेंज हुआ है यहाँ पर। एक कस्बे की जनसंख्या 6000 है, यदि पुरुषों की संख्या में 8% की वृद्धि होती है, महिलाओं की संख्या में 10% वृद्धि होती है, जनसंख्या 6500 हो जाएगी तो कस्बे में महिलाओं की संख्या कितना है? मिश्रण से करना चाहें तो कर सकते हैं। देखिए टोटल जनसंख्या दे रखा है तुम्हें कितना, 6000। इस 6000 में महिलाओं और पुरुषों की दोनों की संख्या में अलग अलग वृद्धि कर रहा है। देखिएगा पुरुषों की संख्या में 8% वृद्धि हो रही है, अगर ये सारे के सारे पुरुष होते तो टोटल वृद्धि होती 480 की, 6000 का 8%। और अगर ये सारी की सारी महिलाएं होती टोटल वृद्धि होती 10%, 6000 का 10% यानी कि 600। और एक साल के बाद ये जनसंख्या बढ़ के कितना हो रही है, 6500, यानी कुल वृद्धि हुई कितना है, 500 की। टोटल वृद्धि हुई कितना है, 500 की। देखिए एक बार, हाँ टोटल वृद्धि हो रही है कितना, 500 की। यहां से जो रेशियो बनेगा दोनों का, महिला और पुरुषों का, 600 माइनस 500 यानी 100, और यहां बचेगा 500 माइनस 480 यानी 20, यानी पांच अनुपात एक, पांच अनुपात एक। इसी रेशियो में इसको तोड़ दीजिए। क्या बताना है, महिलाओं की संख्या कितनी है, 6000 में 5 और 1 के अनुपात में तोड़ना है, टोटल अनुपात होगा 6, एक इकाई बराबर होगा 1000। महिलाओं की संख्या कितनी होगी, 1000। महिलाओं की संख्या पूछा था, जहां सही जवाब होगा 1000। ये था क्वेश्चन नंबर 116, 1200 गलत आंसर है आपका, 1000 सही आंसर है। चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है एक सौ
एक सौ सत्रह में लिखा हुआ है, चार चार संख्याएं दे रखी हैं और चार संख्याओं में प्रथम तीन संख्याओं का एवरेज कितना है पंद्रह।
चार संख्याएं दे रखी हैं,
तो आप ये कह सकते हो कि मान लो ए बी और सी तीन का आपका योग कितना हो गया, A plus B plus C बराबर आपका पंद्रह इंटू तीन पैंतालीस। अंतिम तीन संख्या क्या दे रखी है, इनका एवरेज सोलह। ठीक है भाई, तो B plus C plus D ये कितना दे दिया, सोलह तीन अड़तालीस। अंतिम संख्या का मान दे रखा है आपको उन्नीस, यानी D की वैल्यू दे रखी है कितना भाई उन्नीस। अगर प्लस ये उन्नीस है और आप अगर इसमें से घटा दोगे तो घटाने पे क्या होगा, माइनस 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 बी और सी कट गया, ए माइनस डी जो कि डी दे रखा है आपको कितना उन्नीस बराबर कितना हो गया माइनस तीन, उन्नीस इधर जाएगा तो ए बराबर कितना हो गया आपका सोलह हो गया, यानी आपका आंसर आना चाहिए सी, बिल्कुल राइट आंसर है। अगला सर देखिए,
चलिए, सुबह की पारी में एक भी क्वेश्चन मेंसुरेशन से नहीं था, इस पारी में एक क्वेश्चन आया बहुत आसान सा समबाहु त्रिभुज के लिए। देखेंगे समबाहु त्रिभुज पे क्या लिखा गया है। दो समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल का अनुपात छत्तीस अनुपात पच्चीस है। दो समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल का अनुपात दे रखा है छत्तीस अनुपात पच्चीस, इनके परिमाप का अनुपात पूछा गया है। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है रूट तीन बटे चार गुणा भुजा का स्क्वायर, वो दोनों में कट ही जाएगा, यानी दोनों की भुजा स्क्वायर का जो रेशियो दे रखा है वो आपको दिया हुआ है, भुजा वन का स्क्वायर और भुजा टू का स्क्वायर, रूट तीन बटे चार दोनों में कैंसिल हो ही जाना है, छत्तीस अनुपात पच्चीस, तो भुजाओं का अनुपात क्या आएगा, स्क्वायर हटाएंगे तो रूट हो जाएगा छह अनुपात पांच। यही इनके परिमाप का अनुपात होगा, क्योंकि परिमाप क्या होता है, चार गुणा भुजा। समबाहु त्रिभुज का परिमाप तीन गुणा भुजा, परिमाप होता है तीनों भुजाओं का योग, बाउंड्री, इसका मतलब बाउंड्री। समबाहु त्रिभुज का परिमाप क्या हो जाएगा, तीन गुणा भुजा, तो तीन दोनों में कैंसिल हो ही जाएगा, छह और पांच, यही अनुपात होगा, परिमाप का अनुपात छह अनुपात पांच।
A is the right answer, बिल्कुल। थोड़ा इसको आगे करो सर, और आगे करो, और आगे, और आगे, और आगे, अब वो बीच में दिखेगा, आएगा नहीं, बस एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस।
क्वेश्चन होता
देखिए यहाँ पे ये दे रखा है आपको कि सरल ब्याज का बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, क्लास में बहुत करवाया आपको। मैंने कहा था इसमें दो बातें पूछता है, या तो पूछेगा आपको मूलधन या पूछेगा आपको रेट, तो दोनों एक साथ ही हमने करवाया क्वेश्चन आपका। चार वर्ष में कितना हो गया ये आपका ग्यारह सौ बीस हो गया, पांच वर्ष में बेटा यही पैसा कितना हो गया आपका बारह सौ हो गया। तो हम कहेंगे एक वर्ष में ब्याज कितना मिला, एक वर्ष में ब्याज मिल गया आपको अस्सी रुपए का, सही बात है कि नहीं? इसका डिफरेंस एक साल का ब्याज अस्सी है तो चार साल कितना हो गया अस्सी इंटू कितना आपका चार, आठ चौका बत्तीस, तीन सौ बीस। अगर मैं ग्यारह सौ बीस में से तीन सौ बीस घटाऊंगा तो कितना आएगा मेरा मूलधन आ जाएगा आठ सौ। तो यहाँ पे आंसर आना चाहिए A is the right answer. इस बच्चे के कई आंसर गलत है भाई मैथ्स में, जिस बच्चे का पेपर है, तो यहाँ पे आपका आंसर आएगा कितना आठ सौ। यस सर, अगला क्वेश्चन शायद पूछा है, ये अगला ही क्वेश्चन है, यही क्वेश्चन आपका पूछा है, देखो
इसके बाद एक और क्वेश्चन है, ये रेशियो से क्वेश्चन आता है। एक राशि को पैंतीस सौ पचास रुपए की राशि है, पैंतीस सौ पचास रुपए की राशि को एक्स, वाई और जेड में इस प्रकार बांटना है। देखिएगा ये अच्छा क्वेश्चन था, यहाँ गलती भी हुई है कई बच्चों से। देखिए यहाँ लिखा है एक्स के हिस्से का तीन गुना, एक्स का तीन गुना, वाई के हिस्से का पांच गुना यानी पांच वाई, और जेड के हिस्से का सात गुना। ये सब क्या है, बराबर में दे रखे हैं, रेशियो नहीं है, ये बराबर दिया हुआ है। एक्स के हिस्से का तीन गुना, वाई के हिस्से का पांच गुना और जेड के हिस्से का कितना, सात गुना। ये सब रेशियो में नहीं दे रखा, सब बराबर दिए हैं। तो अनुपात क्या बनेगा यहाँ देखिएगा ध्यान से, एक्स, वाई और जेड का अनुपात कई तरह से आपको सिखाया गया है। अगर एक्स का मान निकालना हो इसको छुपा दो, पांच गुणा सात पैंतीस, वाई देखना हो इसको छुपा दो, तीन गुणा सात इक्कीस, और अगर जेड देखना हो जेड को छुपा दो, तीन गुणा पांच पंद्रह। इसी अनुपात में इस राशि को तोड़ देंगे हम। किसका हिस्सा पूछा है, देखिए एक्स का हिस्सा बताना है। देखिए एक्स का कितना हिस्सा होगा, कुल राशि है पैंतीस सौ पचास रुपए, कुल राशि है पैंतीस सौ पचास, तीनों का योग देखिएगा कितना हुआ, तीस बीस पचास और दस साठ सत्तर और एक इकहत्तर, तीनों का योग हो रहा है सेवेंटी वन। आपसे पूछा क्या गया था, एक्स का हिस्सा कितना होगा, यानी पैंतीस से गुणा कर देंगे आप, पैंतीस से गुणा कर देंगे। देखिए सेवेंटी वन से कट जाएगा पूरा पांच बार, यानी पचास, पैंतीस गुणा पचास सत्रह सौ पचास, यही आपका जवाब है ऑप्शन सी सत्रह सौ पचास।
इस बच्चे ने ये भी गलत कर दिया। देखिए सर
तो ये आसान क्वेश्चन था, तीनों का रेशियो नहीं दे रखा था, तीनों राशियां बराबर दी गई थी, तीन एक्स बराबर पांच वाई बराबर सात जेड था यहाँ पर।
पेपर जो आपका आया है, इस दोनों पेपर में आपको ये मतलब डिसीजन ये देखने को मिल रहा है सर कि पेपर का बिल्कुल सेम पैटर्न है। जैसे फर्स्ट वाली पारी का जो है ना वही पैटर्न आपका सेकंड पारी का है, उसमें कोई आपको मतलब बस क्वेश्चन का डाटा चेंज है, बाकी पैटर्न वही सेम है। आपके पंद्रह क्वेश्चन मैथ और रीजनिंग के आए हैं, इस हिसाब से हिंदी के दस क्वेश्चन आए हैं, इंग्लिश के दस क्वेश्चन आए हैं, मतलब सेम पैटर्न रहा है दोनों पेपर का आज का। इससे देखकर कल ये बच्चे सोच सकते हैं कि कल के जो पेपर का पैटर्न तो सेम रहेगा, बाकी क्वेश्चन का अपना लेवल क्या है वो भी, तो क्वेश्चन का लेवल भी बहुत सिंपल रहा है सर। आगे हिस्ट्री में देवेंद्र सर आ रहे हैं आपके, आइए सर।
वो लगाओ सर क्वेश्चन। नमस्कार दोस्तों, नमस्कार, कैसे हो? तैयार हो जाओ भाई। क्वेश्चन नंबर चार।
चांद चांद के नहीं
<laughs> पतली इसको बंद कर दे, बाहर से आवाज आती है अंदर। देखो क्वेश्चन नंबर चार, देखो चार चार चार, क्वेश्चन नंबर चार
ये है क्या नहीं है?
देखो, एक बार चार लगाओ आप।
इसके हिसाब से देखना पड़ेगा क्या नहीं है।
क्या निम्न में से कौन सा ये नहीं है, ये वाला लेके आओ, ये वाला निम्न में से कौन सा। ऐसे तो दिक्कत आ जाएगी यार।
राजस्थान की
ये ऐसे नहीं आएंगे, ये नहीं है,
ये पीडीएफ लेके आओ फिर।
ये लेके आओ ये वाले।
ये पीडीएफ लगाऊंगा रुक जाओ।
हाँ ये भी अलग अलग आए सारे।
खिलाड़ी बोल रहे। अरे पीडीएफ अलग होती है।
पीडीएफ यहाँ आ गई क्या? बस एक minute. Good evening, good evening सभी दोस्तों को गुड इवनिंग। तब तक शेयर कर दो एक बार और क्लास ताकि ज्यादा से ज्यादा बच्चे जुड़ सके। वो जुड़ो ना यार, चार ये नहीं है। इसका चौथा क्वेश्चन ये आ गया, देखिए करो इसको, लाओ चौथा क्वेश्चन देखो, चौथा क्वेश्चन लगा दो।
अरे अरे यही तो दिक्कत है।
बूंदी रियासत के अंतिम आधिकारिक शासक कौन थे? तो बूंदी के जो अंतिम शासक थे क्रांति के समय वो कौन थे? महाराव राजा राम सिंह। तो इसका उत्तर क्या आएगा? हाँ तो देखिए चौथे का उत्तर क्या आएगा दोस्तों? सी आएगा, ठीक है, यानी राम सिंह था। नेक्स्ट क्वेश्चन लगाओ अगला, सत्रह, सत्रह नहीं अठारह लगाओ, अठारह, अठारह
तो बोल तुम दूसरा बोलते हो पीडीएफ पीडीएफ के हिसाब से हमें
किधर जब बोल दो एक बार।
खिलाड़ी सी
अठारह क्वेश्चन, सत्रह लगा दो, सत्रह और अठारह दोनों ही बता देता हूँ, सत्रह भी बता देता हूँ, वो ये चारण सर पढ़ाएंगे। अठारह बताओ मेरा तो, ये अठारह,
अरे या तो ये
अठारह, अठारह। देखिए देखिए दोस्तों, 1907 में चूरू में स्वामी गोपालदास ने किस सभा की स्थापना की थी? किस सभा की स्थापना की थी? अब यहां पे इसका पहला ऑप्शन ही बिल्कुल राइट है, क्या आएगा? बाल भारती सभा। देश हितैषणी सभा की इसने नहीं की थी, ना ही परोपकारिणी सभा की की थी, ना ही सर्वहितकारिणी सभा की की थी इन्होंने। वेरी गुड, तो इसका उत्तर क्या है? ए। आगे, आगे चलो सर, क्वेश्चन बताता हूं आपको सर। क्वेश्चन नंबर 25, क्वेश्चन नंबर 25, गुरुद्वारा जोहड़ बूढ़ा है, ये बूढ़ा जोहड़ राजस्थान के किस जिले में स्थित है? गंगानगर में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है उनतीस, वेरी गुड। राजस्थान का एकमात्र कहां गया वो? हाँ, कृपाल सिंह शेखावत। कृपाल सिंह शेखावत का संबंध किस कला से है? कृपाल सिंह शेखावत का है ब्लू पोट्री से। ये कौन लाया था? मान सिंह लेकर आया था। कौन लेकर आया था? मान सिंह। कहां से लाया था? लाहौर से लाया था। कहां से लाया था दोस्तों? लाहौर से। और मूलतः ये कहां की थी? ईरान की थी। कहां की थी ये? ईरान की। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, क्वेश्चन नंबर बत्तीस देखिए, बहुत शानदार क्वेश्चन है। और ये बोर्ड के ऊपर ऐसे कैसे मैं जब आपको लिखाता हूं तो इन क्वेश्चनों का क्रम भी बताता हूं कि ये क्रम ध्यान रखना, ये एग्जाम में पूछते हैं और ये क्रम काफी बार एग्जाम में आते हैं और ये आ भी गया, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा युद्ध वर्ष सही सुमेलित नहीं है? कौन सा नहीं है? देखो खातौली युद्ध बिल्कुल सही है, इधर खानवा का युद्ध 27 में हुआ था, हरमाड़ा का मैंने आपको लिखा रखा है, लेकिन गिरी सुमेल जो है ये सामेला का जो युद्ध है ये गलत है, ठीक है। ये तीनों के तीनों सही है, इसका उत्तर क्या आएगा? डी आएगा। क्या आएगा दोस्तों? डी आएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, नहीं सैंतीस नहीं, नहीं चार आंसर का नहीं करा,
कितना?
अड़तालीस। देखिए निम्नलिखित में से किस पुरातात्विक स्थल से यूनानी शासक मिंडार की मुद्रा मिली? ये आपके देखो यहाँ पे खुदाई हुई थी, उसमें सूती कपड़े में लिपटी मिली थी 36, उनमें 28 तो थी यूनानियों की और 8 थी पंचमारक मुद्रा। अब ये यूनानी शासक मिंडार की मुद्रा पूछ रहा है तो इसका उत्तर क्या आएगा? बैराट आएगा। देख लो ये क्वेश्चन आया हुआ है और ऐसे स्टार लगा हुआ है, ठीक है, thank you. आगे एक मिनट रुकना, क्वेश्चन नंबर बावन, क्वेश्चन नंबर बावन देखिए दोस्तों, मारवाड़ के किस शासक ने मुगलों की अधीनता स्वीकार नहीं की? मुगलों की अधीनता स्वीकार नहीं की थी, सभी को पता है, राव चंद्रसेन ने नहीं की। इससे जस्ट अगला क्वेश्चन देखो, राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट्स की स्थापना किसने की थी? तो राम सिंह सेकंड, राम सिंह सेकंड ने की थी। ये इसका उत्तर आएगा, राम सिंह सेकंड ने की थी, ठीक है। कब की थी? 1800, पहले ये मदरसा हुनरी था, फिर इसका नाम बदला गया 66 में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आगे इकसठ, क्वेश्चन नंबर इकसठ है, क्वेश्चन नंबर इकसठ, देखिए भाई बहुत शानदार क्वेश्चन है। इजलास खास का गठन किया था, आपने अगर देखा हो महा इंद्राज सभा और देश हितैषिणी सभा अगर आपने पढ़ी है, सज्जन सिंह के काल में वीर विनोद ग्रंथ पढ़ाया गया है, तो इसमें क्या आएगा? सज्जन सिंह, महाराणा सज्जन सिंह आएगा। इजलास खास का गठन किया था महाराणा सज्जन सिंह ने। किसने किया था? महाराणा सज्जन सिंह ने किया था। ठीक है,
एक बार वो पीडीएफ देख लो।
क्वेश्चन नंबर छियासी, क्वेश्चन नंबर छियासी, सर सही नहीं दिख रहा है, सही नहीं दिख रहा है दिलजीत।
नंबरिंग अलग है, कोई दिक्कत पता नहीं कौन से नंबर पर आप
क्वेश्चन नंबर छियासी
नंबरिंग
सर,
हाँ सर।
क्वेश्चन नंबर छियासी, देखिए बहुत शानदार क्वेश्चन है और बढ़िया क्वेश्चन है, मिलान करवाया है यहाँ पे। क्वेश्चन क्या है? महाराणा कुंभा ने कौन सा ग्रंथ लिखा था? संगीत राज। मंडन ने कौन सा लिखा था? देव मूर्ति प्रकरण। कौन सा लिखा था? और नाथा ने कौन सा लिखा था? वास्तु मंजरी। रह गया कौन? गोविंद। ये आ गया। अब यहाँ पे देखो कि पहले में दो किस किस के हैं, इसके अंदर दो है, चौथे में एक में ये वही इसमें, तो ऑप्शन वैसे ही सही आ गया, एक पकड़ो सारा सही आ गया। क्वेश्चन नंबर सत्यासी, देखिए दोस्तों, खेड़ा किसान आंदोलन किन नेताओं के किन नेताओं के नेतृत्व में हुआ? अगर यहाँ पे एक ही देता कि किन्होंने चालू किया, ये गांधी जी ने चालू किया था गुजरात से, लेकिन साथ में दे दिया किन नेताओं ने, और अपने यहाँ भी दे दिया तो क्या आएगा? विजय सिंह पथिक और गांधी जी, विजय सिंह पथिक और गांधी जी गुजरात से हुआ था, तो गुजरात ये बच्चे ने गलत कर रखा है, क्योंकि सरदार वल्लभ भाई पटेल भी पूछ लिया, राजस्थान से भी पूछ लिया, तो राजस्थान में तो कौन थे? विजय सिंह पथिक, और गुजरात में दोनों थे ही ये। ठीक है, नेक्स्ट आगे चलो, क्वेश्चन नंबर अट्ठासी, क्वेश्चन नंबर अट्ठासी, क्वेश्चन नंबर अट्ठासी, क्वेश्चन नंबर अट्ठासी, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ठाकुर कुशाल सिंह ने किन जगह विद्रोहियों का नेतृत्व किया? तो ध्यान रखना कुशाल सिंह क्या आएगा? आहवा आएगा सी। क्या आएगा? आहवा आएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तिरानवे, चित्तौड़ दुर्ग के प्रथम द्वार, देखो यहाँ पे पांडन है, पांडु, पांडु नाम है इसका, लेकिन मिस्टेक है, अभी ये तो पेपर है भाई। पांडु पोल के पास बने चबूतरे पे निम्न में से किसका स्मारक बना हुआ है? या छतरी है, स्मारक भी बोलते हैं, छतरी भी कहते हैं। और ये किसकी है? बाघ सिंह, जो विक्रमादित्य का सेनापति था, ठीक है। रावत बाघ सिंह आएगा, रावत बाघ सिंह आएगा। पिचानवे, पिचानवे। जमनालाल बजाज ने स्थापना की थी। जमनालाल बजाज ने जयपुर प्रजा मंडल, वेरी गुड। क्या आएगा इसमें? सी आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट अगला, क्या पेपर आया है यार, मजा आ गया। निन्यानवे ये आ गया। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस अधिवेशन से देशी रियासतों के स्वतंत्रता आंदोलन को समर्थन देना प्रारंभ किया? तो हरिपुरा अधिवेशन हुआ था, कहाँ है? ये रहा। तो क्या आएगा इसमें? बी आंसर आएगा। अगले हमारे गुरुजी आएंगे रीजनिंग वाले, वो बनाएंगे आपका मौसम, ठीक है।
एक सौ सोलह।
तो अपने हिस्ट्री के जो क्वेश्चन आए थे वो आप देखते रहना, ठीक है। Thank you, धन्यवाद, बाय बाय। लो गुरुजी।
धन्यवाद गुरुजी। तो पेपर में तो मजा आ गया उसी आज।
अरे गुरुजी मजा आ गया।
कौन सा ये नहीं है।
और यही तो मैं कह रहा था जब इतने नंबर
हाँ भाई राम राम। लो बताओ 116 मतलब रीजनिंग। वैसे रीजनिंग और मैथ स्टार्ट 116 से चेक कर लो कौन सा क्या है।
अरे खिलाड़ी एक पेपर दीजिए।
हाँ ये है ना, देखो 116 से ही तो है, सही तो है।
अरे वो दूसरी पीडीएफ है, इसमें सही नहीं दिख रहा है, ये पीडीएफ है।
हाँ तो 116 से स्टार्ट करो, इतना मोटा मोटा है, मैं फटाफट कर देते हैं।
चालू।
देखो आपके सामने 116 नंबर का, राम राम भाई राम राम, ठीक है। अब देखो 116 क्या दे रखा है आपके सामने, पांच विद्यार्थी हैं, ए बी सी डी ई, एक पंक्ति में बैठे हैं। ई के दाईं ओर कौन बैठा है, डी बैठा है। तो आपके सामने देखो ई के दाईं ओर आपके सामने कौन बैठा है, ये लो दाईं ओर आपके सामने यहाँ पर दे रखा है, ई के दाईं ओर आपके सामने कौन बैठा है, डी बैठा है। आपको पता है दाईं ओर का मतलब आपके सामने डी आ गया। आगे क्या लिखा है, ई के जो बाईं ओर है वो आपके सामने कौन है, बी है। ई के बाईं ओर, बाईं ओर का मतलब है दाएं से बाएं, तो यहाँ पर किसको बैठा दो, बी को बैठा दो। लेकिन ए के क्या है, दाईं ओर। ए लेकिन शब्द किसके लिए है, बी के लिए है। ए के दाईं ओर है, ये लो भैया ए के बाएं से दाएं बैठा दो। लास्ट में क्या दे रखा है, सी के बाईं ओर कौन है भैया, डी है, तो सी के दाएं से बाएं कौन बैठा दो। तो ये कंडीशन आपके सामने बैठ गई, कौन सी, A B E D C. तो पूछा क्या आपके सामने, सबसे बाईं ओर आपके सामने कौन है, तो सबसे बाईं ओर आपके सामने पूछा हुआ है, तो सबसे बाईं ओर देख लो आपके सामने कौन बैठा है भैया, ये बैठा है, ए बैठा है, तो राइट आंसर आपके सामने कौन आ जाएगा, ए आ जाएगा। ठीक है, चलेगा, बच्चे ने अच्छा क्वेश्चन किया, बिल्कुल ए राइट आंसर है यहाँ पर। अगला देखिएगा, अगला आपके सामने कौन सा है, हाँ 117 नंबर का। देखो आपके सामने क्या दे रखा है, एक अच्छा झगड़ालू बनने के लिए एक आदमी को बुद्धिमान होना चाहिए। मतलब अच्छा झगड़ालू बनने के लिए आदमी को क्या होना चाहिए, बुद्धिमान होना चाहिए। आगे क्या लिखा है, अच्छे झगड़ालू बातूनी और उबाऊ होते हैं। अब यहाँ देखो क्या देखा, सभी बुद्धिमान व्यक्ति उबाऊ होते हैं। अब आपको पता है सभी जो बुद्धिमान होंगे वो उबाऊ होंगे क्या, झगड़ालू होंगे क्या, तो डायरेक्ट क्या कर दो, गलत, ऑल की कंडीशन यहाँ पर दे दी। अगला देखो क्या लिखा है, सभी बुद्धिमान व्यक्ति अच्छे झगड़ालू होते हैं। यहाँ पर ये और लिखा है अच्छे झगड़ालू होते हैं, वो भी किसके लिए, ऑल के लिए लिखा है, मतलब सभी के लिए लिखा है। डायरेक्ट भैया गलत कर दो। इस बच्चे ने कहा ये भी सही है भाई साहब, नाइदर नोर में चला जाएगा, ना तो फर्स्ट ना सेकंड। इसके बाद में आप 118 ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन था। देखो आपके सामने क्या लिखा है, अनीता है वो भावेश की पत्नी है। ये लो भैया आपके सामने कौन आ गया, भावेश। ठीक है, भावेश की पत्नी आपके सामने कौन है, ये लो अनीता है भैया, ये इसकी क्या है भैया, पत्नी है, ये ध्यान रखना। आगे देखो क्या लिखा है, चंचल है वो अनीता की बहन है। अनीता की बहन आपके सामने कौन हो गई, चंचल। यहाँ पर ये लो चंचल इसकी बहन हो चुकी है। दिनेश चंचल का पिता है, चंचल का पिता आपके सामने कौन हो गया, दिनेश हो गया, ये लो दिनेश आ गया। आगे जबकि रमेश है, दिनेश का पुत्र है, दिनेश का पुत्र कौन है, रमेश है। इसका मतलब इनका क्या हो चुका है, भाई। पूछा कहां से, भावेश से क्या संबंध है, किसका, रमेश का। तो भावेश से रमेश का पूछा है। अब भावेश अपन मानो, अपन अपनी पत्नी, पत्नी की बहन साली, साली का भाई क्या लगा, साला। तो यहाँ पर ऑप्शन ए आएगा, एक के अंदर क्या दे रखा है भैया, साला। जिन जिन ने साला आंसर किया उनका हंड्रेड परसेंट राइट आंसर है साला। चलेगा, अगला है आपका 120 नंबर का, 120 नंबर का, हाँ ये वाला। अब देखो बिल्कुल हलवा क्वेश्चन है, आपको पता है। देखो क्या दे रखा है, नौ प्लस सात कितना दे रखा है, अट्ठावन दे रखा है। यहाँ पर क्या करना है, सात का स्क्वायर आप देखो कितना होता है, उनचास। अब उनचास से अट्ठावन कितने कम है, नौ, तो इसको नौ को ऐड कर दो, इक्वल कितना आ चुका है भैया, अट्ठावन। सेम कंडीशन देखो, ये ग्यारह, तो ग्यारह का स्क्वायर कर दो कितना, एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस में तीन जोड़ दो कितना है, एक सौ चौबीस। सेम कंडीशन आपके सामने ये है, तो पांच का स्क्वायर कर दो कितना है, पच्चीस, पच्चीस में ऐड कितना कर दो, तेरह कर दो, तो आपके सामने कितना हो चुका है, अड़तीस। तो जिन्होंने अड़तीस आंसर किया है वहां पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन अपना एक सौ इक्कीस का, हाँ एक सौ इक्कीस ये रहा।
अब यहां देखो आपके सामने सीरीज का क्वेश्चन आया है, तो देखो यहां पर चार का दुगुना चार में आपके सामने चार जोड़ा आठ, आठ में चार जोड़ा बारह, बारह में चार जोड़ा कितना आया सोलह। यहां देखो एकांतर श्रेणी का क्वेश्चन है, एक में दो ऐड किया कितना तीन, तीन में कितना ऐड किया चार ऐड किया सात, अब सात में कितना करो छह, छह में देखो कितना है तेरह, अब तेरह में आप लोग कितना करो ऐड आठ, तो क्यों लास्ट वाला देखना पड़ता है कि इक्कीस आया कि नहीं आया, तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है वो कितना है आपका तेरह। जिन्होंने तेरह किया उनका राइट आंसर है। इसके बाद के अंदर है आपका जो क्वेश्चन आया है वो एक सौ तेईस का है। ये लो देखो आपके सामने क्या दे रखा है, कौन सा चित्र क्रिकेट खिलाड़ियों का और टेनिस प्रशंसकों और विद्यार्थियों के बीच संबंध दर्शाता है। अब ये देखो क्रिकेट खिलाड़ी मौसम बनाएंगे किसके साथ बनाएंगे, टेनिस वाले के साथ, लेकिन सभी तो बनाने से गए, कितने बनाएंगे, कुछ बनाएंगे, कुछ टेनिस प्रशंसक क्या होंगे भैया, विद्यार्थी। अब ये विद्यार्थी है, ये मौसम क्रिकेट के भी होंगे, ये किसके होंगे भैया, टेनिस। कितना कुछ कुछ मौसम बनेगा, कुछ कुछ वाला। मैंने एक चीज बताई थी, जहां पर भी आपको शब्द का अर्थ समझ में नहीं है नाइन्टी नाइन परसेंट ये वाला डायग्राम जहां पर मिले तुरंत टिका देना, ठीक है। तो राइट आंसर कौन सा आया, ए ऑप्शन। इसके बाद के अंदर एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस, हाँ ये वाला। अब एक सौ पच्चीस में देखो दिए गए चित्र का पानी में प्रतिबिंब चुनिए, मतलब पानी का पूछा है, क्या हलवा क्वेश्चन पूछा है। यहां देखिएगा अपन सारे लोग, मैं बात करते रहता था, गांव के अंदर ढांडा पानी पायड़ो है, पशुआन पानी पायड़ो है, खेल में मौसम बनायड़ो है, आपनो सिर तो दिखतो नीचे, टांग दिखती ऊपर, ऊपर को नीचे, नीचे को ऊपर, सीधो आंसर आ जातो। अब देखो जो पानी है वो दिखसी गठे अपन ऊपर दिखसी, तो आप देखो पानी है सेम कंडीशन यो पानी है। अब यो वालो पार्ट पूरा दे रखे है, देखो ये वाला पार्ट दे रखा है क्या। अब ये बताओ इस वाले पार्ट के अंदर आपको सामने सेम ये कंडीशन दे रखी है, वो तो क्या कर दो गलत, देखो सेम ये कंडीशन है आ रही है, ये वाला तो ए वाला तो वैसे ही गलत हो जाएगा। और यहां पर देखिएगा आपके सामने ये वाली कंडीशन देखिएगा, सेम ये वाली कंडीशन दे रखी है, तो ये भी गलत है, ये भी गलत। ये देखो नीचे का ऊपर है, ऊपर का नीचे, ये देखो ये वाली मौसम बनाएगी कि नहीं बनाएगी, ये वाली मौसम बनाएगी, तो देखो इस ऑप्शन में बन रहा है क्या, कौन से ऑप्शन में बनेगा, डी ऑप्शन में, तो ऊपर का नीचे, नीचे का ऊपर, ठीक है चलेगा। एक सौ पच्चीस के बाद में आपका क्वेश्चन है एक सौ छब्बीस का, ये रहा। देखो कौन सी उत्तर आकृति प्रश्न आकृति में आएगी। अब देखिएगा यहां पर सबसे पहले देखो गोला चार भुजा, गोला तीन भुजा, तीन भुजा चार भुजा, यहां पर गोला चार भुजा। अब यहां पर सीधा ही देख लो आप लोग, तो ट्रायंगल पे चले जाओ, त्रिभुज पे चले जाओ, त्रिभुज यहां पर कहां दिखाई दे रहा है, देखो थोड़े से एक बार ऊपर करना इसको धर्मेंद्र जी, थोड़ा सा, ये देखो आपको पता है जहां पर त्रिभुज आपके सामने ऊपर वाली कंडीशन में देखो, इस वाले में भी नहीं है, इस वाले में नहीं है, ठीक है। त्रिभुज आपके सामने देखो कौन सी कंडीशन के अंदर आ रहा है, ऊपर वाली कंडीशन में आ रहा है, तो राइट आंसर आपके सामने कौन सा जाएगा, ये वाला। तो ये थे आपके क्वेश्चन, और भी एक क्वेश्चन, एक क्वेश्चन और है भाई एक सौ अट्ठाईस का,
एक सौ अट्ठाईस।
हाँ 128 का ये रहा। देखो ये आपके सामने दिया लुप्त पद, लुप्त पद की कंडीशन आपके सामने दी है ना, तो यहां देखिएगा क्या दी है आपके सामने, तीन का दुगुना कितना है नौ, दो का कितना है चार, चार का कितना है सोलह। अब फिर आपको पता है कि देखो तीन की पावर वन, तीन की पावर दो, तीन की पावर तीन, यहाँ पर दो की पावर एक, दो की पावर दो, दो की पावर तीन, कितना कर दो आठ, चार की पावर एक, चार की पावर दो सोलह और चार की पावर तीन चौसठ। अब एबीसी का लफड़ा, तो इसका मतलब आठ आठ वाले, इसका मतलब सी भी गया डी गया। अब यहाँ देखो सी बी ए, यहाँ देखो ए बी और नीचे देखो सी ए बी, बचा कौन है सी, तो यहाँ पर राइट आंसर कर दो, कौन सा कर दो एट सी वाला कर दो, तो राइट आंसर कौन आ गया एट सी। धर्मेंद्र जी एक क्वेश्चन और रह गया 130 नंबर का, 130 नंबर का और निकालिए।
इसमें क्या क्लीन नहीं दिख रहा, वो क्लीन दिख वो
हाँ यहां देखो आपके सामने क्या दे रखा है, जी ओ डी शब्द का कूट भाषा में कितना अठहत्तर, जी का सात प्लस पंद्रह प्लस चार। अब देखो पंद्रह चार उन्नीस और उन्नीस और सात आपके सामने कितना छब्बीस, इसमें अल्फाबेट कितने हैं तीन, मल्टीप्लाई तीन से कर लो कितना आया अठहत्तर। सेम कंडीशन देखो सात प्लस अठारह प्लस पांच प्लस एक प्लस बीस आया, ठीक है। और टोटल आपके सामने कितना हुआ यहाँ पर भैया अठारह और सात आपके सामने कितने पच्चीस और पांच तीस, पचास और इक्यावन, इक्यावन शब्द गिनो, अल्फाबेट गिनो एक दो तीन चार पांच, मल्टीप्लाई पांच से कर दो कितना है दो सौ पचपन। पूछा क्या है जी I F T पूछा है, यही पूछा है ना, तो जी I F T का देख लो सात प्लस नौ प्लस छह प्लस बीस कितना उनतीस तीस पैंतीस और पैंतीस और चालीस और बयालीस। अल्फाबेट देखो एक दो तीन चार, मल्टीप्लाई चार से कर दो, चार दूनी आठ, चार चार सोलह, एक सौ अड़सठ। तो राइट आंसर कौन आया एक सौ अड़सठ। तो ये वाले आपके सामने क्वेश्चंस थे मेरे दोस्तों, इतने ही छोटे छोटे क्वेश्चन थे आपके सामने, ठीक है। तो करेक्ट आंसर कौन आएगा, ये वाले आएंगे। चलो।
दो मिनट में करा, दो मिनट।
गुरुजी पीडीएफ ये जल्दी हो जाएगी पीडीएफ के हिसाब से। ये इसीलिए नहीं दिख रहा है और देखिए ये है ना, ये सही नहीं दिख रहा।
हाँ जी, तो नमस्कार दोस्तों, पॉलिटी और करंट अफेयर जैसा कि आप क्लास नोट्स के अंदर पढ़ ही रहे हो तो सारा सब कुछ है ही, मुझे कहने की बार बार इसकी जरूरत है ही नहीं। और अब आपके सामने पहला प्रश्न है, और पहला प्रश्न, पहला प्रश्न आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत में कृषि आयकर लगाने वाला राज्य है? तो देखिएगा, भारत में अगर कृषि आयकर लगाने वाला अगर कोई पहला राज्य है तो वो आपके है बिहार। कौन सा है? बिहार, ये आपको याद रखना है। और बिहार ने 1938 के अंदर, यानी देश के अंदर पहला राज्य बना। उसके बाद कई राज्यों ने कृषि कर लगाए, जैसे असम ने लगाया है, इसके अलावा बंगाल ने लगाया है, उत्तर प्रदेश ने लगाया है, राजस्थान ने लगाया है, इन्होंने कईयों ने कृषि पर कर लगाया है। लेकिन अगर आपसे पहला राज्य पूछे तो पहला राज्य कौन सा होगा? बिहार, ये आपको ध्यान रखना है। दूसरा है आपका अगला प्रश्न है, और वो अगला प्रश्न है आपका प्रश्न संख्या नौ नंबर प्रश्न संख्या नौ, ये करंट अफेयर का प्रश्न है और प्रश्न के अंदर पूछा गया है कि केंद्रीय मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी ने किस शहर में जुलाई 2022 को पांचवें ग्लोबल फिल्म टूरिज्म कॉन्क्लेव का उद्घाटन किया? तो ये उद्घाटन किया था नवी मुंबई के अंदर, तो इसका सही विकल्प होगा सी, ये आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 11, और प्रश्न संख्या 11 के अंतर्गत पूछा गया है कि राजस्थान के बजट 2021-22 में इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना में कितनी राशि तक ब्याज मुक्त ऋण उपलब्ध करवाने की घोषणा की गई? तो ये की गई थी आपके पचास हजार रुपए की, यानी शहरी क्षेत्रों के अंदर जो वेंडर्स लोग होते हैं, जो रेडी पटरी वाले जो लोग होते हैं, जो ठेले वगैरह लगाते हैं, उनके लिए पचास हजार रुपए तक की बिना ब्याज के यानी ऋण देने की जो सुविधा उपलब्ध की गई थी वो इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना के तहत की गई थी। तो सही विकल्प होगा सी। अगला प्रश्न है आपके प्रश्न संख्या उन्नीस, और पहले भी आपसे वित्त आयोग का पिछली पारी में पहला यानी वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे ये पूछा, और इस बार पूछा है कि छठे वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है। तो दोस्तों छठे वित्त आयोग का अध्यक्ष प्रद्युम्न सिंह है। पांचवें वित्त आयोग की अध्यक्ष थी आपकी ज्योति किरण, ये आपको ध्यान रखना है। माणिक चंद सुराणा ये आपके तीसरे जो वित्त आयोग है उसके अध्यक्ष थे, और पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष रहे आपके के के गोयल यानी कृष्ण कुमार गोयल, तो ये आपको ध्यान रखना है। सुबह में पूछा गया था पहले वित्त आयोग के, और अब पूछा है वर्तमान वित्त आयोग या छठे वित्त आयोग के। तो प्रश्नों की शैली समझिए, प्रश्न वहीं से आ रहे हैं, यानी उसी टॉपिक से प्रश्न को उठाकर एग्जामिनर दे रहा है, तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। जो पहली और दूसरी पारी में जो टॉपिक से प्रश्न आए हैं उनको ही आप कल की पारी में रिवाइज करके जाइए, यहीं से आपको एग्जाम में प्रश्न देखने को मिलेंगे। अगला प्रश्न है आपका प्रश्न संख्या 21, और ये करंट का प्रश्न है कि रीको द्वारा चार एग्रो फूड पार्क स्थापित विकसित किए गए हैं, कहां पर विकसित किए गए? तो देखिए एग्रो फूड पार्क जो विकसित किए, एक तो जोधपुर बोरनाडा के अंदर किया है, कोटा में किया है, अलवर में किया है और श्रीगंगानगर में किया है। तो इस प्रकार इस प्रश्न का जो सही विकल्प होगा वो बी होगा, यानी आपको ध्यान रखना है जोधपुर, कोटा, अलवर और श्रीगंगानगर में रीको द्वारा चार एग्रो फूड पार्क विकसित किए गए हैं। अगला प्रश्न है आपका प्रश्न संख्या पंद्रह, पंद्रह, पंद्रह नंबर, पंद्रह नंबर प्रश्न है, और पंद्रह नंबर प्रश्न है आपके, देखिएगा कि जो भारत की जो भारत के गवर्नर जनरल की परिषद में पहली बार यानी प्रथम बार एक भारतीय सदस्य की नियुक्ति का प्रावधान किस अधिनियम में किया गया? तो दोस्तों ये अधिनियम था भारत परिषद अधिनियम 1909 का, भारत परिषद अधिनियम 1909 का है, ये आपको ध्यान रखना है। और सत्येंद्र सिन्हा की पहली बार यानी जो गवर्नर जनरल की जो कार्यकारिणी परिषद थी उसके अंदर इनकी क्या की गई, नियुक्ति की गई। तो ये आपको ध्यान रखना है। 1909 का यानी परिषद अधिनियम है। कल हो सकता है आपसे 1909 और 1935 के भारत परिषद अधिनियम और 1861 के भारत परिषद अधिनियम से प्रश्न पूछे जाए, तो यहां भी आपको प्रश्न पढ़कर जाना है। अगला प्रश्न है आपका प्रश्न संख्या 31, प्रश्न संख्या 31 और प्रश्न संख्या 31 की बात करें तो देखिए प्रश्न संख्या 31 में पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा कथन गलत है। यानी चार विकल्प दिए हैं, चार में से आपको बताना है कौन सा कथन गलत है। पहला है भाग 6 मुख्य रूप से राज्य सरकारों पर केंद्रित है, तो बिल्कुल सही है, भाग 6 का संबंध राज्य सरकार से और भाग 5 का संबंध केंद्र सरकार से, आपको मैंने क्लासों के अंदर खूब पढ़ाया है। अगला है भाग 7 केंद्र प्रशासित प्रदेशों से संबंधित है। दोस्तों ये बात गलत है, वर्तमान में भाग 7 है ही नहीं। भाग 7 के अंदर चार प्रकार के राज्य थे, चार श्रेणियों में राज्यों को डिवाइड किया था, लेकिन इसको बाद में यानी सातवें संविधान संशोधन 1956 के द्वारा निरसित कर दिया गया। अब सातवां भाग है ही नहीं, और जो केंद्र शासित राज्यों का जो उल्लेख मिलता है वो हमें भाग 8 में मिलता है। किसमें मिलता है? भाग 8 में मिलता है। तो ये आपका बी विकल्प गलत है। एक बार सी को चेक कर लेते हैं। भाग छह, भाग छह छह अध्यायों में विभक्त है, तो बिल्कुल जो भाग छह है वो छह अध्यायों में विभक्त है, बिल्कुल सही बात है। अगला है संविधान के भाग छह में अनुच्छेद एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस तक शामिल है। बिल्कुल संविधान का जो भाग छह है उसके अंदर आर्टिकल एक सौ बावन से लेकर दो सौ सैंतीस तक राज्य सरकार से संबंधित प्रावधानों का उल्लेख किया गया है। तो ए सही है, सी सही है, डी सही है, विकल्प बी गलत है, तो यही इसका क्या होगा, आंसर होगा, ये आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है पैंतीसवां, और पैंतीसवें प्रश्न की अगर बात करें तो पैंतीसवां प्रश्न है कि कथनों पर आपको सावधानी पूर्वक या ध्यान पूर्वक आपको पढ़ना है। पहला है कि राजस्थान का महाधिवक्ता कार्यकाल राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 के अनुसार राजस्थान उच्च न्यायालय के गठन पर अस्तित्व में आया। तो बिल्कुल बात सही है। देखिएगा राजस्थान के अंदर अगर हम बात करें तो 165 जो हमारा संविधान का आर्टिकल है उसके तहत यानी महाधिवक्ता के पद का उल्लेख किया गया है। और जब 1900 राज्य पुनर्गठन 1956 अधिनियम आया तो इसी के तहत राजस्थान के अंदर महाधिवक्ता का जो कार्यकाल है वो स्थापित किया गया। ये आपको ध्यान रखना है। तो कथन ए सही है। कथन बी है कि जी एस कासलीवाल राजस्थान राज्य के प्रथम महाधिवक्ता बने, तो बिल्कुल जी एस कासलीवाल राजस्थान राज्य के प्रथम महाधिवक्ता बने, तो ये भी सही है। और वर्तमान अगर कल के पेपर में आपसे पूछ ले तो आपको ध्यान रखना है महेंद्र सिंघवी, ये नाम आपको याद रखना है जो वर्तमान में क्या है, महाधिवक्ता है। तो दोनों सही है, एक और दो दोनों कथन सही है, तो विकल्प बी इसका सही होगा, ये आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या अगला आपका आता है प्रश्न संख्या उनतालीस, राजस्थान जन आधार प्राधिकरण अधिनियम 2020 प्रभावी हुआ। देखिए ये जो एक अध्यादेश था और ये प्रभावी जो हुआ था वो 18 दिसंबर 2019 को हुआ है। कब हुआ है? 18 दिसंबर 2019 को प्रभावी हुआ है, तो ये आपको ध्यान रखना है। 18 दिसंबर 2019 ये इसकी सही तारीख है। इसके बाद प्रश्न है 40, और ये तो मैंने अभी आपको कल परसों ही करंट की क्लास में कराया था कि किस वर्ष में राजस्थान की पहली हस्तशिल्प नीति जारी की गई है, तो ये 2022 में अभी हाल ही में की गई है, तो आपको ये ध्यान रखना है कि 2022 में की गई है। इसके बाद प्रश्न संख्या 41, राजस्थान विधानसभा का सदस्य रहे बिना कोई व्यक्ति कितने माह तक राजस्थान में मंत्री पद रह सकता है? देखिए हमारे संविधान का एक आर्टिकल है, आर्टिकल 164(4, और आर्टिकल 164 का जो क्लॉज 4 है या खंड 4 है वो ये कहता है कि यदि मान लीजिए कोई राजस्थान के अंदर विधानसभा का सदस्य नहीं है तो भी वो राजस्थान में मंत्री बन सकता है, राजस्थान में मंत्री रह सकता है और वो अधिकतम 6 माह तक रह सकता है। 6 माह के भीतर भीतर यदि वो सदन की सदस्यता ले लेता है तो उसके बाद वो कंटिन्यू मंत्री रह सकता है, लेकिन अगर वो सदस्यता ग्रहण नहीं कर पाता है तो 6 माह के बाद वो पद से बर्खास्त हो जाएगा या उसे पद से हटा दिया जाएगा, यानी मंत्री पद से, तो यानी वो 6 माह तक रह सकता है। तो सही विकल्प होगा आपका बी। अगला प्रश्न है 42वां, वर्तमान में राजस्थान उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या है। तो देखिए वर्तमान में राजस्थान उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या की बात करें तो वर्तमान में कितने हैं? 50, और जब ये बना था तो तब इसमें थे 11, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो सही विकल्प होगा 50, ये आपको ध्यान रखना है। अगला आइए 45, प्रश्न संख्या 45, और प्रश्न संख्या 45 की बात करें तो केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने किस राज्य में 2300 करोड़ रुपए की 119 किलोमीटर की 6 राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया? किस राज्य के अंदर किया? तो ये मध्य प्रदेश के अंदर किया है, आपको ध्यान रखना है। और जो इंदौर शहर है, इंदौर जो शहर है, उस इंदौर शहर को कई सड़कों से जोड़ने के लिए ये जो 6 राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का उद्घाटन किया है, तो सही विकल्प होगा आपका बी, इंदौर, सॉरी मध्य प्रदेश, ये आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है आपका 51, और 51 नंबर का प्रश्न आपका है कि निम्नलिखित में से महिला परिषद की स्थापना उदयपुर 1947 में किसके द्वारा की गई? तो दोस्तों ये आपको ध्यान रखना है शांता त्रिवेदी के द्वारा। किसके द्वारा? शांता त्रिवेदी के द्वारा राजस्थान महिला परिषद की 1947 में क्या की गई? स्थापना की गई। अगला प्रश्न है आपका प्रश्न संख्या, प्रश्न संख्या अगला है आपका 55, प्रश्न संख्या है आपका 55, ये आपको बताना है।
तो 55 नंबर प्रश्न संख्या और उसमें है अटल सेवा केंद्र, यानी अटल सेवा केंद्र जो स्थापित किए गए उनको वर्तमान में किस नाम से जाना जाता है या उनका नया नाम क्या दिया गया है? तो दोस्तों अटल सेवा केंद्रों का बहुत ही इजी प्रश्न है, राजीव गांधी सेवा केंद्र के नाम से दिया गया है, ये आपको ध्यान रखना है। क्या है? राजीव गांधी सेवा केंद्र। इसके बाद प्रश्न संख्या सत्तावन, प्रश्न संख्या सत्तावन और प्रश्न संख्या सत्तावन में देखिएगा, बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये कि निम्नलिखित में से कौन सा कर भारतीय संविधान की राज्य सूची के अंतर्गत आता है। अब देखिए यहां से दो कर तो आपको सीधे सीधे नजर आ रहे हैं, एक तो स्टाम्प कर और एक मनोरंजन कर, ये दोनों किसके अधीन होते हैं? राज्य सरकार के अधीन होते हैं। अब आपको एक और चार विकल्प सर्च करना है। तो देखिए एक और चार अगर आप चारों विकल्पों में जाओगे तो एक और चार सिर्फ डी के अंदर मिलेगा, इसलिए इस प्रश्न का जो सही विकल्प होगा एक और चार, यानी स्टाम्प कर ये राज्य सरकार के द्वारा लगाया जाता है और एक मनोरंजन कर ये राज्य सरकार के द्वारा लगाया जाता है, जबकि कस्टम और लग्जरी टैक्स ये केंद्र सरकार के द्वारा लगाया जाता है। तो सही विकल्प होगा इसका एक बे चार। अगला प्रश्न है उनसठ, और प्रश्न संख्या उनसठ में पूछा गया है कि निम्नलिखित में से गलत युग्म, यानी राज्यों का एक साइड नाम दे रखा है, एक साइड विधानसभा सदस्यों की संख्या दे रखी है और आपको गलत चुनना है। देखिए मणिपुर की बात करें तो मणिपुर के अंदर विधानसभा की 60 सीट है, बिल्कुल बात सही है, तो ये सही है। मिजोरम के अंदर 40 है, कोई दिक्कत नहीं है, मिजोरम में 40 है, आप सभी जानते हो। सिक्किम के अंदर 32 है, ये बात बिल्कुल सही है कि सिक्किम के अंदर 32 है। मेघालय के अंदर यहाँ पर 50 दे रखा है, जबकि मेघालय में विधानसभा सीटों की संख्या 60 है, तो यहाँ पर जो ऑप्शन दे रखा है वो 50 दे रखा है, तो गलत कौन सा होगा? मेघालय। तो आपको गलत ही चुन-, चुनना है, तो सही विकल्प होगा इसका डी। इसके बाद अगला जो आपका प्रश्न है वो है प्रश्न संख्या बासठ। प्रश्न संख्या बासठ, प्लेनेट डी की यात्रा सूची दी 16 most romantic cities on earth में राजस्थान के किस शहर को 2022 में शामिल किया है? तो दोस्तों इसको शामिल किया है, एकमात्र राजस्थान का शहर है जो इसमें शामिल किया है वो है आपके उदयपुर। कौन सा है? उदयपुर, ये आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है छियासठ, प्रश्न संख्या छियासठ, डीआरडीओ ने भारतीय नौसेना में सोनार प्रणाली के लिए परीक्षण मूल्यांकन सुविधा किस शहर में शुरू की है? तो दोस्तों ये की है कोच्चि केरल के अंदर। कहां पर की है? कोच्चि केरल के अंदर। यानी डीआरडीओ ने भारतीय नौसेना में सोनार प्रणाली के लिए परीक्षण मूल्यांकन सुविधा आपके कोच्चि शहर के अंदर की है, ये आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है आपका प्रश्न संख्या अड़सठ, प्रश्न संख्या अड़सठ, राजस्थान के लिए जल जीवन मिशन योजना में केंद्र तथा राज्य की सहभागिता का क्रमशः है। देखिए यहां पर बच्चों को थोड़ा डाउट हो सकता है। अगर बात करें इस प्रश्न की तो इस प्रश्न का तो सही आंसर होगा 50-50, आपको ये ध्यान रखना है। लेकिन अगर आपसे पूछ ले कि जो उत्तरी पूर्वी जो हमारे राज्य है तो उत्तरी पूर्वी राज्यों के लिए किया है 90 और 10, और जबकि जो संघ शासित प्रदेश है उनके लिए टोटली 100% किया है। तो यहां पर जो सही विकल्प होगा वो 50-50 होगा। कितना होगा? 50-50, ये आपको ध्यान रखना है। अगला है प्रश्न संख्या 15वां वित्त आयोग, और इसकी जो ये तो इसका है आपके इकोनॉमिक्स वाला। और अगला प्रश्न है आपके प्रश्न संख्या सत, ये क्या कहते हैं इकहत्तर, सत्तर भी है, हाँ सत्तर लीजिए पहले, प्रश्न संख्या सत्तर। हाँ देखिए, राजस्थान सरकार में विधायक क्षेत्रीय विकास योजना में 2021-22 के लिए विधायक निधि बढ़ाकर कर दी गई है। देखिए पहले ये दो करोड़ हुआ करती थी, अब इसे दो करोड़ से बढ़ाकर कितना कर दिया, पांच करोड़। और ये प्रश्न आपको मिलेगा पुरानी वाली जो आर्थिक समीक्षा है उसके अंदर मिलेगा। तो सही इसका प्रश्न होगा आपके पांच करोड़, यानी सी इसका विकल्प सही होगा। इकहत्तर, प्रश्न संख्या इकहत्तर। और प्रश्न संख्या इकहत्तर में देखिए यहां पर कहा कि आपातकालीन प्रावधानों के बारे में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है, यह आपसे पूछा गया है। पहला कथन है कि राष्ट्रपति शासन किसी राज्य में अधिकतम तीन वर्षों तक लागू रह सकता है। बिल्कुल बात सही है दोस्तों, अधिकतम किसी भी राज्य में तीन वर्ष तक हम राष्ट्रपति शासन लागू कर सकते हैं। एक साल तो नॉर्मली आप राष्ट्रपति शासन लागू कर सकते हो, और विशेष परिस्थितियों में यानी आप दो वर्ष और अधिक इसको बढ़ा सकते हो। अब विशेष परिस्थितियां कौन कौन सी है, तो एक तो यदि मान लीजिए उस राज्य के अंदर निर्वाचन आयोग ये कह दे कि अभी चुनाव कराना संभव नहीं है, तब आप दो साल तक राष्ट्रपति शासन बढ़ा सकते हो, पहली परिस्थिति तो। और दूसरी परिस्थिति यह है कि यदि देश में अगर राष्ट्रीय आपातकाल लग रहा हो तो हम दो वर्ष और बढ़ा सकते हैं। इस प्रकार किसी भी राज्य में अधिकतम जो राष्ट्रपति शासन लग सकता है वो तीन साल लग सकता है। एक साल तो जनरली लगा सकते हैं, इसके अलावा दो साल और लगा सकते हैं, तो अधिकतम हो गया तीन साल। तो पहला विकल्प सही है। दूसरा है अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रीय आपातकाल मंत्रिमंडल की लिखित सहमति के आधार पर ही लगाया जा सकता है। बिल्कुल बात सही है दोस्तों, ये जो मंत्रिमंडल की लिखित सिफारिश है इसे चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा जोड़ा गया, तो ये बात बिल्कुल सही है, यानी बीबी वाला बिल्कुल सही है इसका विकल्प। फिर है सी, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान में सशस्त्र विद्रोह शब्द जोड़ा गया। नहीं दोस्तों, विद्रोह शब्द जो जोड़ा गया है वो आपके बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा नहीं जोड़ा गया, ये चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस अठहत्तर के द्वारा जोड़ा गया है। तो ये आपका जो विकल्प है सी, ये गलत होगा, यानी ये गलत है आपका। और इसके बाद डी को आप देखोगे तो राष्ट्रपति शासन राजस्थान में राज्य में अब तक चार बार लागू है। तो बिल्कुल राजस्थान में चार बार लागू हुआ है, पहली बार उन्नीस सौ सड़सठ, दूसरा सतहत्तर, तीसरा अस्सी और चौथा बानवे। ये प्रश्न आपके मॉर्निंग में भी पूछा गया था कि कौन से मुख्यमंत्री थे जिनके समय में सर्वाधिक बार राष्ट्रपति शासन लगाया। तो कल हो सकता है आपको राष्ट्रपति शासन से फिर क्वेश्चन देखने को मिले, तो आपको ये पढ़ के जाना है, यानी राष्ट्रीय आपातकाल, वित्तीय आपातकाल, राष्ट्रपति शासन तीनों को ही पढ़कर जाना है। अगला, अगला जो आपका प्रश्न आता है वो आता है चौहत्तर, सेवेंटी फोर, और चौहत्तर प्रश्न आपका गया, ऊपर गया भैया, ये रहा। मई दो हज़ार बाईस में बंगाल की खाड़ी में आए चक्रवाती तूफान का क्या नाम था? तो ये नाम था भैया आसानी। क्या नाम था? आसानी। यानी मई दो हज़ार बाईस में जो बंगाल की खाड़ी में जो चक्रवाती तूफान आया था उसका नाम था आसानी। अगला है पिचहत्तर, हरदेव जोशी पत्रकारिता एवं जनसंचार विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? तो हरदेव जोशी पत्रकारिता एवं जनसंचार विश्वविद्यालय ये आपके जयपुर में स्थित है। कहां पर? जयपुर में स्थित है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद आइए अगला जो हमारा प्रश्न होगा वो होगा प्रश्न संख्या, प्रश्न संख्या है आपके नब्बे, नब्बे, और प्रश्न संख्या नब्बे में अगर हम बात करें तो प्रश्न संख्या आपका नब्बे है, ये रहा। वर्ष दो हज़ार बाईस-तेईस के लिए निम्नलिखित में से कौन से देश को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्य के रूप में निर्वाचित किया है? देखिए अगर इन चारों ऑप्शन में आप जाओगे तो चारों ऑप्शन में जो सही आंसर आएगा वो आएगा आपका गैबोन। कौन सा आएगा? गैबोन आएगा। ये आपको ध्यान रखना है, ना ही पाकिस्तान है, ना ही इथोपिया है, ना ही भारत है, यानी ये गैबोन आएगा। सही विकल्प इसका डी होगा। अगला है इक्यानवे, राजस्थान की निम्नलिखित में से किसे जनवरी दो हज़ार बाईस में प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया? प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया था गौरी माहेश्वरी को। किसको किया था? गौरी माहेश्वरी को, ये आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चौरानवे, और इसकी मैं आपसे क्लासरूम के अंदर बार-बार कह रहा था कि यह प्रश्न आपको जरूर एग्जाम में देखने को मिलेगा, क्योंकि अभी मैंने आपसे कहा था कि उत्तराखंड राज्य के अंदर समान नागरिक संहिता लागू की है, गुजरात के अंदर माहौल बन रहा था, और आपको मैंने कहा था कि राजस्थान में डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके राजस्थान सरकार से यह आग्रह किया था कि चुनावों से पहले राजस्थान के अंदर समान नागरिक संहिता को लागू करे।
तो ये अभी चर्चा का विषय था और मैंने आपको क्लासरूम के अंदर बार बार ये कहा था कि ये आपको आर्टिकल एग्जाम के अंदर देखने को मिलेगा, और हुआ ये कि आर्टिकल ये आपके एग्जाम के अंदर आई गया और इसका जो सही आंसर है वो होगा आर्टिकल 44। ये हमारा एक राज्य की नीति का निदेशक तत्व है, यानी ये डीपीएसपी है। और आपसे पूछा गया कि नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता का उपबंध कौन सा आर्टिकल करता है, तो आर्टिकल वो 44 करता है। इसका बार-बार मैंने आपसे क्लास में जिक्र किया था कि आपको एग्जाम में जरूर देखने को मिलेगा और आपको देखने को मिल गया। अगला प्रश्न है आपका, प्रश्न संख्या यह है आपका अठानवे, 98, और ये अंतिम प्रश्न है पॉलिटी का। और 98 में आपसे पूछा गया है कि राजस्थान उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश बनने से पहले जस्टिस पंकज मिथल कहां के मुख्य न्यायाधीश थे? तो दोस्तों ये आपके जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश थे। कहां के? जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश थे। अब आपको इतना ध्यान रखना है कि जो पंकज मिथल जो बने हैं ये 40वें नंबर के मुख्य न्यायाधीश बने राजस्थान के, 40वें क्रमांक के। ये आपको ध्यान रखना, हो सकता है कल के प्रश्न में आपको ये देखने को मिल जाए। देखिए आज उच्च न्यायालयों से 3 प्रश्न एग्जाम में पूछे गए हैं, कल की एग्जाम में भी आपको उच्च न्यायालय से प्रश्न पूछने को देख मिलेंगे, तो आपको उच्च न्यायालय भी पढ़ के जाना है, विधानसभा भी पढ़कर जानी है, वहां से भी प्रश्न आ रहे हैं, राज्यपाल से भी आपके प्रश्न आ रहे हैं, तो आपको सब कुछ पढ़कर जाना है। यानी राजस्थान की जो पॉलिटी है 10+2 वाला जो सिलेबस है उसे घोंट के चले जाओ। अधिकतर प्रश्न पॉलिटी के 10+2 वाले सिलेबस से ही आ रहे हैं अगर दोनों पेपरों को देखा जाए तो। और 10+2 का मैंने आपको क्लासों के अंदर बहुत अच्छे से करवाया है, एक एक टॉपिक मैंने आपको डीपली समझाया है, एक भी प्रश्न वहां से आपका बाहर नहीं जा रहा क्लास नोट से, तो आपको वो यहीं पढ़कर जाना है, चाहे और कुछ मत पढ़ो आप, मेरे पढ़ाए हुए नोट्सों को आप रात रात में रिवीजन कर जाओ, आपके पूरे से पूरे प्रश्न आपको नोट्सों से मिल जाएंगे। तो शुक्रिया, धन्यवाद। अब मिलते हैं चारण सर, जो राजस्थान हिस्ट्री और कला संस्कृति के आपको प्रश्न सॉल्व करवाएंगे। आइए सर, आपका स्वागत है।
सत्रह नंबर निकालो। हाँ जी नमस्कार, कैसा रहा पेपर बताओ देखिए एक बार तो फटाफट। अपने राजस्थान कला और संस्कृति के जो प्रश्न पूछे गए हैं उन प्रश्नों पर चर्चा कर लेते हैं, ठीक है।
जिस लेवल के सुबह के पारी में प्रश्न थे ठीक वैसे के वैसे ही आपके इस पेपर में भी पूछे गए। चलिए, तो आशा करता हूं कि आप लोगों का ठीक रहा होगा पेपर। चलिए, पहला प्रश्न अपने है लोक देवियों का, इसमें प्रश्न संख्या सत्रह है। जैसलमेर के भाटी राजवंश की कुल देवी कौन सी है? <coughs> तो यदुवंशी भाटी शासकों की कुल देवी आपके पूछी गई है स्वांगिया माता। इस भाई ने गलत किया है, जो भी है ये स्वांगिया माता आपको ध्यान रखना है। स्वांगिया माता जो है सगुन चिड़िया के रूप में, स्वांगिया माता जो है आवड़ माता का एक रूप है, तो स्वांगिया माता आपको ध्यान रखना है, भाटियों की कुल देवी है। चलिए सत्रह नंबर के बाद में बाईस नंबर क्वेश्चन निकालिए, प्रश्न संख्या बाईस, बाईस नंबर प्रश्न, ये आपके साहित्य का क्वेश्चन है और प्रश्न पूछा गया है early Chauhan dynasty. Early Chauhan dynasty अपने राजस्थान के एक इतिहासकार है दशरथ शर्मा, उनकी प्रसिद्ध रचना है, तो आपको ध्यान रखना है दशरथ शर्मा। अर्ली चौहान डायनेस्टी के लेखक कौन है? लेखक पूछा गया तो आपको ध्यान रखना है दशरथ शर्मा। चौहानों के इतिहास पर स्पेशली ये बहुत महत्वपूर्ण बुक है, तो आपने पढ़ी होगी। अर्ली चौहान डायनेस्टी के लेखक दशरथ शर्मा। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है अगला इस पेपर में, प्रश्न संख्या पच्चीस, गुरुद्वारा बुद्ध जोहड़। वैसे ये थोड़ा टाइपिंग में मिस्टेक है, तो इधर आपको जब भी ऐसे क्वेश्चन टाइपिंग में मिस्टेक हो तो आपको इंग्लिश वाली टाइपिंग के जो क्वेश्चन है वो आप लोगों को देखना चाहिए, ताकि उसमें आपकी कोई दिक्कत नहीं हो। ये वैसे बुद्ध जोहड़ नहीं है, बुड्ढा जोहड़। आप इसको देखोगे तो समझ में आ जाएगा कि बुद्धा जोहड़ है ये, बुड्ढा जोहड़ गुरुद्वारा। ये अपने राजस्थान में श्री गंगानगर जिले में रायसिंह नगर जो है वहां पर बुड्ढा जोहड़ गुरुद्वारा है सिख धर्म का। तो पूछा गया कि कौन से जिले में, तो श्री गंगानगर जिला, ऑप्शन डी जो है वो करेक्ट आंसर होगा, बुड्ढा जोहड़ गुरुद्वारा। तो बुड्ढा जोहड़ गुरुद्वारा आपको ध्यान रखना है श्री गंगानगर जिले में। बुड्ढा जोहड़ गुरुद्वारा के बाद में उनतीस नंबर क्वेश्चन, ये अपने हस्तकला का क्वेश्चन है उनतीस नंबर। कृपाल सिंह शेखावत का संबंध किस कला से है? कृपाल सिंह शेखावत बहुत पूछा हुआ क्वेश्चन है। कृपाल सिंह शेखावत अपने जयपुर की प्रसिद्ध जो कला है ब्लू पोट्री, ब्लू पोट्री के प्रसिद्ध कलाकार रहे हैं कृपाल सिंह शेखावत। इस कला को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर लोकप्रियता दिलाई है। सीकर के श्रीमाधोपुर के मऊ गांव के कृपाल सिंह शेखावत जो है ये ब्लू पोट्री के जादूगर है, तो ब्लू पोट्री इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स, छत्तीस नंबर क्वेश्चन। इस पेपर में छत्तीस नंबर क्वेश्चन अपने राजस्थान कला और संस्कृति का, ये आपके राजस्थानी भाषा और बोलियों से रिलेटेड प्रश्न पूछा गया है। सीताराम लालस एक चारण साहित्यकार है सीताराम लालस, जिन्होंने राजस्थानी भाषा का बृहद शब्दकोश लिखा था। राजस्थानी भाषा का शब्दकोश लिखा था। पूछा गया कि सीताराम लालस का संबंध किससे रहा है, तो राजस्थानी शब्दकोश से। तो चलिए भाई, इसके बाद थर्टी सेवन, कवि एवं चित्रकार नागरीदास के रूप में कौन प्रसिद्ध था? तो ये अपने किशनगढ़ चित्र शैली में पढ़ते हैं। किशनगढ़ शैली के महान राजा राजा सावंत सिंह, जिनको सामंत सिंह भी कहते हैं, ये भगवान कृष्ण की भक्ति में अपना नाम नागरीदास रखते हैं, वैराग्य धारण करते हैं और इनके काल में किशनगढ़ शैली की शुरुआत होती है। इनका काल ही किशनगढ़ शैली का स्वर्ण काल रहा था, तो नागरीदास के नाम से सावंत सिंह। थर्टी एट नंबर, अगला क्वेश्चन थर्टी एट नंबर, ये लोक कलाओं का प्रश्न है कि भीलों द्वारा लड़की के विवाह के समय घर की दीवार पर बनाए जाने वाले लोक देवी के चित्रों को क्या कहा जाता है? तो आपको ध्यान रखना है, दीवारों पर भील जनजाति में जो ये चित्र बनाए जाते हैं, इसने मानना गलत किया है वैसे, भराड़ी चित्रण, इसका सही जवाब जो होगा वो भराड़ी चित्रण होगा। भराड़ी माता के चित्र बनाए जाते हैं, इसको भराड़ी चित्रण कहा जाता है। तो डी ऑप्शन इसका सही होगा। 46 नंबर, अगला प्रश्न अपने हस्तकला से रिलेटेड है। हस्तकला से रिलेटेड अगला क्वेश्चन है। चार लोक कलाएं हस्तकलाएं दे रखी है, बहुत आसान से है और उनके क्षेत्र पूछे गए हैं। चलिए, पहला नाम है बादला। बादला आपने जानते हैं कि जिंक की बनी हुई पानी की बोतलें होती है जो जोधपुर की प्रसिद्ध है। नमदा, नमदे टोंक के प्रसिद्ध है। नमदे कहाँ के प्रसिद्ध है? टोंक के। पाव रजाई अपने जयपुर की प्रसिद्ध है और खेसला लेटा गांव जालोर के प्रसिद्ध है। अब आप सुमेलित कर लीजिए इसको। पहले में बादला, मतलब बादला जोधपुर के प्रसिद्ध है, नमदा टोंक के प्रसिद्ध है, पाव रजाई जयपुर की प्रसिद्ध है और खेसला आपको ध्यान रखना है लेटा गांव जालोर के प्रसिद्ध है। चलिए सुमेलित कर लीजिएगा आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके छप्पन नंबर, अपने लोक देवताओं का प्रश्न पूछा गया है। लोक देवता छप्पन नंबर प्रश्न है। लोक देवता या फड़ में से आपके ये प्रश्न पूछा गया। देवनारायण जी अपने जो गुर्जर जाति के आराध्य देवता है भगवान देवनारायण जी, उनकी जो फड़ गाई जाती है वो किस वाद्य यंत्र से गाई जाती है? तो जंतर। देव जी की फड़ में जंतर एक तत्व श्रेणी का एक इंस्ट्रूमेंट होता है जंतर, जिसमें पांच तार होते हैं, वीणा जैसा एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है, उस जंतर का प्रयोग देव जी की फड़ में किया जाता है। तो इसका सही जवाब डी होगा, जंतर। बिल्कुल सही किया इसने जो भी है ये। चलिए इसके बाद अगला प्रश्न है अपने प्रश्न संख्या 76, 76, 76, प्रश्न संख्या 76। अपने लगभग 13-14 क्वेश्चन, हालांकि सुबह वाले में कल्चर के क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछे गए थे, 27 क्वेश्चन कल्चर के पूछे गए थे, पर इसमें अभी 14 क्वेश्चन पूछे गए और सारे अच्छे क्वेश्चन पूछे गए। 76 ये आपके लोक नाट्य ड्रामा जो है राजस्थानी, उससे रिलेटेड दो कलाकार दिए हुए, जयदयाल सोनी, चेतराम, ये सारे आपको ध्यान रखना है। चित्तौड़ का एक बहुत प्रसिद्ध लोक नाट्य है तुर्रा कलंगी। इस तुर्रा कलंगी ख्याल से रिलेटेड है, जो निम्बाहेड़ा चित्तौड़ का गोसुंडा का प्रसिद्ध है। तुर्रा कलंगी ख्याल के प्रसिद्ध कलाकार है। फिर उसके बाद प्रश्न संख्या 80, फुतुहुत ए आलमगिरी। फुतुहुत ए आलमगिरी एक अरबी बुक है जिसके राइटर है ईश्वरदास नागर। फुतुहुत ए आलमगिरी जो औरंगजेब पे एक तरह से लिखी हुई किताब है, तो इसके लेखक का नाम है ईश्वरदास नागर, तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। फिर प्रश्न संख्या 81, वैसे ये नाम बेंगटी गांव है। मैं आपको जब भी कहता हूं कि ऐसे क्वेश्चन कल्चर में आप जो इंग्लिश में लिखा हुआ प्रश्न है उसको आप ढंग से पढ़ा करो। ऐसे दो तीन क्वेश्चन आज जैसे गलत हुए हैं तो हमेशा जो अंग्रेजी में लिखा हुआ रहता है उसको पढ़ करके आप फिर उसका उत्तर दिया करो। बेंगटी गांव नागौर जिले के बेंगटी गांव जो है वो जोधपुर जिले में है, फलोदी के पास में। और यहाँ नागौर के एक प्रसिद्ध लोक देवता है हड़बूजी महाराज, जिनकी जन्मस्थली तो नागौर में है और इनका मुख्य मंदिर जो वो बेंगटी गांव में। तो पूछा गया कि मंदिर तो हड़बूजी सांकड़ा हरदम हाजिर गांव बेंगटी माही, दूजी देह मारी जान जो हाँ मोसेरा भाई, तो हड़बूजी सांकड़ा का मंदिर है। 83 प्रश्न संख्या तिरासी, मेवात क्षेत्र के अलवर जिले में जन्म लेने वाले प्रसिद्ध संत कौन थे? मेवात क्षेत्र के आपने जानते हैं कि दो प्रसिद्ध संत थे, चरणदास जी और लालदास जी। तो चरणदास जी ऑप्शन में है ही नहीं, लालदास जी डेहरा अलवर, लालदास जी आपको ध्यान रखना है। लालदास जी जो है ये मेवात क्षेत्र के प्रसिद्ध संत है, लालदास जी। चलिए, तो अपने कल्चर के लगभग तेरह चौदह क्वेश्चन पूछे गए थे और बिल्कुल आसान से एक प्रश्न थे, ठीक है। चलिए अब आपके कंप्यूटर के प्रश्नों पे सोल्व करवाने के लिए आए हैं पवन जी सर।
एक सौ एक।
एक सौ एक वन जीरो वन।
देखो यहाँ पे एक सौ एक नंबर का क्वेश्चन है, प्रिंटर की प्रिंट गुणवत्ता है, इसका इंग्लिश वाला वर्जन भी निकालो, इसको जूम कर दो। यहाँ देखिए क्या कह रहा है, print quality of printer, printer की प्रिंट क्वालिटी तो किस में नापी जाती है और प्रिंटिंग की स्पीड किस में नापी जाती है। दो चीजें हैं, एक तो क्वालिटी की बात कर रहा है और एक किसकी बात कर रहा है, स्पीड की। तो पहले तो आपको क्वालिटी बतानी है और फिर बाद में आपको स्पीड बतानी है, उसी तरीके से आपको ध्यान रखना है। तो देखिए क्वालिटी किस में नापी जाती है, जब अपन कहते हैं भाई डीपीआई में नापी जाती है, तो डीपीआई का मतलब क्या होता है, डॉट्स पर इंच। तो ये तो डॉट्स पर इंच हो गया, और ये जो है पेजेस की स्पीड, कितनी स्पीड से पेज निकल रहे हैं, तो वहां पर आपके पास में ऑप्शन दिया हुआ क्या है, पेजेस पर मिनट, एक मिनट में कितने पेज निकाल रहे हैं। तो यहाँ पर जो ऑप्शन आपके पास में जाएगा कौन सा सही है, ए, डॉट्स पर इंच और पेजेस पर मिनट। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है, in a file system, file system का क्वेश्चन है ये। फाइल सिस्टम का पहले वाले में भी आया था एनटीएफएस का, और इसमें भी है। Defines a path from the current directory, current directory से जो पाथ डिफाइन किया जाता है वो वाला कौन सा पाथ कहलाएगा। अपन जैसे कोई भी पाथ दे देते हैं इसे डी ड्राइव में, और यहाँ पे जैसे अपन ने दे दिया पाठशाला में, और इस तरीके से कोई भी अपन अगर पाथ देते हैं तो वो कह रहा है कि आपके करंट डायरेक्टरी से अगर कोई भी पाथ देते हैं तो वो वाला पाथ आपका क्या कहलाएगा, वो कौन सा कहलाता है, क्योंकि उसी से संबंधित होता है तो पूरा का पूरा पाथ आपस में एक दूसरे से जुड़ा हुआ रहता है। इसके अंदर फोल्डर, फोल्डर, सब फोल्डर या इस तरह से कोई भी अगर अपने डायरेक्टरी भी अगर बनाएंगे तो वो भी आपकी इसी प्रकार से रहती है। तो इसका सही आंसर कौन सा होगा, रिलेटिव पाथ नेम। नेक्स्ट देखिए 103 वाला क्वेश्चन है, इन कंप्यूटर स्प्रेडशीट, स्प्रेडशीट का मतलब क्वेश्चन कहाँ से आया है, एक्सेल से आया है, एक्सेल से आया है। Which is true if current और एक्टिव सेल is B four. यहाँ पर क्या कह रहा है कि आप यहाँ पर हो, यहाँ ऊपर तो लिखा हुआ है बी और यहाँ जो लिखा हुआ है आपके 1 2 3 4, तो आप करंट में यहाँ पर हो, ये वाला सेल है, आप करंट में यहाँ पर हो, ये कह रहा है। And you press the enter, जब आप एंटर की दबाएंगे तो आप कहाँ जाएंगे, तो देखिए इसी तरीके से बना रहता है, यहाँ बी है, यहाँ सी, इस तरीके से होगा। जब एंटर करेंगे तो आप कहाँ जाएंगे, आपका कर्सर यहाँ पर आ जाएगा। इसका मतलब बी फाइव, बी फाइव पर आप पहुंच जाएंगे। तो इसमें बी फाइव आपको देखना है, एंटर करने के बाद you will be in the cell B five. यहाँ पर कौन सा आंसर सही हो जाएगा, आपके पास में बी फाइव सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, यहाँ देखिए, a set of rules that govern all aspects of information communication is called. जब आप किसी भी कम्युनिकेशन करते हैं, कोई भी संचार करते हैं, तो उसमें कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं। तो उन्हीं रूल्स और रेगुलेशंस की बात करते हैं कि रूल्स और रेगुलेशंस किस नाम से जाने जाते हैं। तो ये रूल्स और रेगुलेशन जब आप कम्युनिकेशन करते हैं तो उसमें कोई नियम कायदे जो बने हुए होते हैं, तो नियम कायदे ही क्या कहलाते हैं, अपने प्रोटोकॉल्स कहलाते हैं। तो इंटरनेट के माध्यम से अगर अपन कोई भी चीज इधर से उधर करते हैं तो कुछ रूल्स बने हुए हैं, कुछ नियम कायदे बने हुए हैं, और वो नियम कायदों को यहाँ पर क्या कहा जाता है, प्रोटोकॉल कहा जाता है। और उन्हीं रूल्स की ये बात कर रहा है। जब आप इंफॉर्मेशन या कम्युनिकेशन का संचार करते हैं तो कुछ रूल्स होते हैं कि आप ये वाला काम कर सकते हो, ये नहीं कर सकते हो, इंटरनेट के माध्यम से ये नहीं कर सकते हो। तो यहाँ पर आंसर क्या जाएगा आपके, प्रोटोकॉल्स। नेक्स्ट देखिए, कंप्यूटर का क्वेश्चन है, while working with MS Word. देखिए ये क्वेश्चन कहाँ से आया है, एमएस वर्ड से आया है, वो एक्सेल से था। Which option is not available in file menu, क्योंकि अपन देखते हैं कि फाइल मेन्यू होगा तो फाइल में जैसे अपन करते हैं alt plus F, alt plus F करते हैं फाइल खुल जाएगा। तो इसमें कौन कौन से होते हैं, इसमें सेव होता है, न्यू होता है, ओपन होता है, क्लोज होता है, ठीक है, हालांकि प्रिंट भी होता है, प्रिंट प्रीव्यू भी होता है, प्रिंट प्रीव्यू भी होता है और इसमें आप सेव सेवेज भी होता है। जब आप इसको ओपन करते हैं, ठीक है, यहाँ पर कई सारे आपको ऑप्शंस दिखाई देते हैं। अभी यही बात कर रहा है कि इसमें से कौन सा एक ऑप्शन नहीं होता है, तो नहीं होता है तो देखिए यहाँ पर सेव भी है, न्यू ओपन क्लोज ये है, मतलब सेव है, अपने सेवेज भी है, प्रिंट प्रीव्यू, लेकिन यहाँ पे हेडर और फुटर जो है इस वाले में नहीं होता है, क्योंकि हेडर फुटर जो है आपके दूसरे मेन्यू से संबंधित है, हो जाता है। तो यहाँ पर जो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा, हेडर एंड फुटर। ठीक है, अब आपके सामने आ रहे हैं जो है ज्योग्राफी के हमारे राजेश सर, जो ज्योग्राफी के सॉल्यूशन आपके सामने करवाएंगे।
Thank you sir, thank you, thank you sir,
welcome है सर आपका।
thank you sir, Pawan sir, thank you. हाँ जी दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सभी लोग? क्वेश्चन नंबर दो निकाल लो पहले। हाँ भाई, एक क्वेश्चन है, क्या नाम है, फर्स्ट नंबर से वैसे चलना है ना, अपने बीच बीच में आते रहेंगे। हाँ भाई देखिएगा, ज्योग्राफी वाली जो क्वेश्चन है दोस्तों वो लगभग 40 प्लस क्वेश्चन आए हैं इस पेपर में, ज्यादा क्वेश्चन आए हैं। पिछले में हमारे क्वेश्चन 35 थे और इसमें यदि हम बात करते हैं तो इसमें 40 प्लस क्वेश्चन है दोस्तों। ज्योग्राफी के, इंडियन राजस्थान और इकोनॉमिक्स वाले क्वेश्चन है दोस्तों। देखो निम्नलिखित में से हम बात करें, पेपर चेंज है क्या ये? पेपर चेंज यही है क्या?
यही तो
हम्म?
यही तो है।
हाँ जी, निम्नलिखित में कौन सा एकीकृत भुगतान इंटरफेस से यूपीआई को लागू करने का सबसे संभावित परिणाम है? लगभग दो दशकों में डिजिटल मुद्रा पूरी तरह से भौतिक मुद्रा की जगह ले लेगी, इसलिए दोस्तों तो इसका राइट आंसर जाएगा आपका सेकंड नंबर ऑप्शन। चलते रहो, फर्स्ट करवा दिया, बिहार होगा दोस्तों फर्स्ट नंबर ऑप्शन। जो आयकर लागू करने वाला यदि कोई भारत का पहला राज्य है तो वो होगा हमारा कौन सा बताइएगा, वह है बिहार होगा। करवा दिया वैसे सर ने। चलो भी आगे। हाँ जी, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, आप सभी का स्वागत है अपने पाठशाला के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पे। क्वेश्चन क्रम से चलते रहो, बस बस तीन नंबर, तीन नंबर, तीन नंबर। देखो क्वेश्चन क्या है, राजस्थान में अधिकतम फेल्सपार उत्पादन होता है। दोस्तों देश का 90% राजस्थान और राजस्थान का 70% केवल अजमेर मकरेड़ा। मैंने बहुत बार कहा है कि 2019 में जितने भी एग्जाम लगे हैं उन सब में ये क्वेश्चन आया और यहाँ भी पूछ लिया दोस्तों, फेल्सपार सर्वाधिक होता मकरेड़ा की खान अजमेर। बोलो भी, तो आपका राइट आंसर, आपने यदि अजमेर करके आए तो आप सभी का सही होगा। चलो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन।
क्रम से चलते रहो आप। हाँ जी आगे इंडियन ज्योग्राफी का एक क्वेश्चन है कि दिए गए विकल्प में कौन सा सम्मिलित नहीं है। चेरी ब्लासम है दोस्तों, जो कॉफी कौवे की फसल के लिए लाभदायक है, आम की फसल के लिए मैंगो सावर्स तमिलनाडु, पूर्वोत्तर भारत में चलने वाले जो होती है वर्षा उससे नॉर्वेस्टर बोलते हैं। वैसे नॉर्वेस्टर न्यूजीलैंड की भी पवन है दोस्तों। और एक आधा बारदौली छिड़ा दोस्तों, ये चाय की फसल के लिए लाभदायक होती है, लेकिन बारदौली छिड़ा असम राज्य में होती है, यहाँ केरला दे रखा है, असम्मिलित पूछा है तो हमारा डी नंबर सही होगा। मध्य प्रदेश में बालाघाट, छिंदवाड़ा, झाबुआ, बालाघाट है, छिंदवाड़ा है, झाबुआ क्षेत्र किस खनन के लिए प्रसिद्ध है? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर जाएगा दोस्तों मैग्नीज। बी मध्य प्रदेश में ये जो स्थान है बालाघाट है, छिंदवाड़ा, झाबुआ, ये मैग्नीज के लिए फेमस है दोस्तों। हाँ जी, आपने मैग्नीज करके आए होंगे सभी लोग। काला गुमान राजस्थान में पहली बार पन्ना निकाला गया, पिछले में भी आया क्वेश्चन ये, इसमें भी पूछ लिया है। पिछले में असुमेलित था, तांबड़ा काला गुमान था, और यहाँ काला गुमान किससे संबंधित है दोस्तों? तो ध्यान दीजिएगा, ये पन्ना अठारह उन्नीस सौ तैंतालीस में पहली बार निकाला गया था। उस समय ये तत्कालीन उदयपुर में हुआ करता था, लेकिन अब ये राजस्थान के राजसमंद में है। चलो अगला क्वेश्चन। हाँ जी, एक मिनट। हाँ जी, आय की असमानता को मापा जा सकता है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा गिनी गुणांक के और गरीबी रेखा के रूप में, तो आपका नंबर फर्स्ट ए और दो सही होगा दोस्तों। चलो
तीन और दो चार है।
एक दो और चार सही है दोस्तों यहाँ पे। चलो आगे,
ये कराएँगे।
ये पन्ना नहीं करवा दिया ये। हाँ जी, दोहद येला किस फसल की उन्नत किस्म है दोस्तों? जो हमने यहाँ पाठशाला के यूट्यूब चैनल पे मैंने मैराथन ली थी, उसमें भी दोस्तों ये क्वेश्चन करवाया था कि दिए गए विकल्प में सुमेलित कीजिएगा, तो वहां पे था चना। बोलो भी दोहद येला, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, दोहद येला जो है वो चने की किस्म है दोस्तों। कैलाश श्रृंखला मैंने लिखवाया है, कैलाश का कालजा लिखवाया है क्या? कैलाश का कालजा, ट्रांस हिमालय में एक ट्रिक लिखवाई थी, कैलाश का कालजा, याद आ गया होगा थोड़ा सा। ऑफलाइन में, ऑफलाइन इंडियन ज्योग्राफी पढ़ाई, उसमें लिखवाया था कैलाश का कालजा, कैलाश पर्वत, काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, ये सब की सब ट्रांस हिमालय का पार्ट है दोस्तों। राइट आंसर होगा ट्रांस हिमालय अपना। चलो आगे, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में जनसंख्या दशक की वृद्धि दर हुई है दोस्तों 21.31%। दो नंबर ऑप्शन आपका सही होगा यहां भी। चलो अगला क्वेश्चन।
हाँ जी, पेपर लेवल का है दोस्तों, अच्छे क्वेश्चन आए हैं। आपको क्लास नोट्स में जो लिखवाए थे दोस्तों वही क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं। पंजाब के मैदानी इलाकों में मानसून पीछे हटने लगता है। देखो भाई, सबसे पहले मानसून हटने लगता है फर्स्ट सितंबर से दोस्तों, जैसलमेर से। तो यहाँ पे पंजाब की बात हो रही है, मध्य सितंबर आपका राइट आंसर होगा, यहाँ पे डी नंबर राइट आंसर होगा। रिको द्वारा चार agro food park Jodhpur, Kota, Alwar, Shri Ganganagar, ये हमारा बी नंबर ऑप्शन सही होगा दोस्तों, यहाँ पे चार एग्रो फूड। हाँ जी, क्वेश्चन मिलाते जाइएगा, कितने क्वेश्चन आपके हो रहे हैं राइट, कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। एक आया वन्य जीव अभ्यारण्य से, वन विहार धौलपुर में दोस्तों, सोरसेन बारा में है, बंद बारेठा भरतपुर में है, कैसरबाग, बोलो भी कैसरबाग कहाँ, उदयपुर में है क्या? नहीं भाई, कैसरबाग ध्यान दीजिएगा हमारे राजस्थान के धौलपुर में है। तो दोस्तों ये भी गलत है यहाँ तो, तो डी नंबर एस सुमेलित है। अगला क्वेश्चन चोटियों का, चोटियों का क्वेश्चन पूछा है, अवरोही क्रम बताओ भी। जरगा 1431 मीटर, रघुनाथगढ़ 1055 मीटर, 900 सजनगढ़ है 938, लीलागढ़ 874। बोलो भी अवरोही क्रम फर्स्ट नंबर ऑप्शन सही होगा, जरगा, रघुनाथगढ़, सजनगढ़ और लीलागढ़ आपका राइट आंसर जाएगा। गुरुद्वारा बुड्ढा जोड़ा है श्री गंगानगर दोस्तों, राय सिंह नगर श्री गंगानगर में है, राय सिंह नगर, हाँ जी, तो इसका आंसर होगा आपका श्री गंगानगर। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना, 27 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की बात आती है दोस्तों, तो इसमें आपका राइट आंसर आएगा तेज और अधिक समावेशी विकास से, तेज और अधिक समावेशी विकास आपका राइट आंसर होगा। चलो आगे, हाँ जी, भारत में प्रधान देशांतर मैंने लिखवाया है, सीमा छत से उड़ी, सीमा छत से उड़ी दोस्तों, ट्रिक लिखवाई है, सीमा छत से उड़ी, एमपी में उतरी, बोलो भी ये मध्य प्रदेश में उतर गई, सीमांध्रा, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, उत्तरी उत्तर, उत्तर प्रदेश, यहाँ पे छत्तीसगढ़ आ रहा है, उत्तर प्रदेश आ रहा है, मध्य प्रदेश आ रहा है, तमिलनाडु नहीं आ रहा, तमिलनाडु में नहीं गुजरती है भारतीय मानक रेखा। राजस्थान का एकमात्र स्थलीय उल्कापिंड प्रहार क्रेटर रामगढ़ झील, रामगढ़ झील जो घोड़े की नाल जैसी आकृति वाली पहाड़ी शाहाबाद उच्च की पहाड़ियों के मध्य में स्थित है दोस्तों। यहाँ पे आपका राइट आंसर जाएगा रामगढ़ बारह क्रेटर बोलते हैं जिसको, गोखरू नुमा आकृति है उसकी। नीचे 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 जमशेदपुर था ना, नहीं एक जमशेदपुर गया ना।
तैतालीस बीच में लगा नहीं टिका।
चलो ये रहा ना
लगाए कितना? तैतालीस तैतीस।
तैतीस, तैतीस नंबर क्वेश्चन निकालिएगा। हाँ भी कोयला क्षेत्र के पास स्थित लोहा इस्पात उद्योग केंद्र है बोकारो, भद्रावती, सेलम और जमशेदपुर। दोस्तों कौन सा सही होगा? जमशेदपुर आपका राइट आंसर होगा यहाँ पे हमारा। और इंडस्ट्रियल पार्क रेटिंग सिस्टम के तहत राजस्थान के कितने पार्कों को शामिल किया गया है? सत्रह पार्कों को दोस्तों इसमें शामिल किया गया है। थोड़ा करंट के रूप में क्वेश्चन है। हाँ, धुमिल, धुमिल तेंदुआ राष्ट्रीय उद्यान, धुमिल तेंदुआ राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों तमिलनाडु में है, ये हमारे तमिलनाडु में है धुमिल, तो आपका राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से पवन की दिशा के समांतर बनते हैं। दोस्तों पवन की दिशा के समांतर कौन बनता है? अनुदैर्ध्य बनता है। यहाँ पे देखो पैराबोलिक अनुप्रस्थ का, बरखान अर्धचंद्राकार गतिशील अनुप्रस्थ का अनुप्रस्थ, आपका राइट आंसर होगा यहाँ सीप। कौन सा सीप होगा भी? सीप किस। चलो आगे दोस्तों पूरे के पूरे क्वेश्चन नोट्सों में आए हैं, आप देख लीजिएगा, आपको स्क्रीनशॉट विथ मिलेंगे आपको, है ना, ठीक है ना। पूरे ऐसे के ऐसे ऐड, पंक्ति भी चेंज नहीं हुई, देख लो, की का की को भी नहीं चेंज हुआ है। हाँ जी, अच्छा नहीं हुआ है, अरे पेपर अच्छा है, लेवल का पेपर है, देखो तैयारी करने वालों के लिए पेपर अच्छा था। हाँ जी, निम्नलिखित में किस जिले में अधिकतम आरक्षित वन, रक्षित आरक्षित सैंतीस पॉइंट पांच प्रतिशत उदयपुर। हमारे राजस्थान में आरक्षित वन है, बारह में रक्षित वन ज्यादा होंगे, बीकानेर में अवर्गीकृत वन सर्वाधिक होंगे। आपका राइट आंसर यहाँ सही होगा बिल्कुल। चलो आगे करवा दीजिए, आगे और करो और करो और करो और करो और करो। हाँ जी, इसका आंसर मैं डायरेक्ट बता दूंगा। देखो अभी अभी दोस्तों सेकंड ग्रेड में भी क्वेश्चन आया, मैंने कहा था बार बार ये क्वेश्चन को मोस्ट कर लेना, मोस्ट कर लेना, मोस्ट करवाया हुआ देख लीजिएगा कॉपी में आप पे। और कहाँ करवाया? डीडवाना झील में। बोलो अभी Rajasthan state chemical workers limited दोस्तों यहाँ पे एक नंबर ऑप्शन सही होगा। हाईटेक ग्लास फैक्ट्री जो गंगानगर के लिए क्या करती है, शराब की बोतलें बनाती है। मेवाड़ शुगर मिल्स से, बोलो भी मेवाड़ शुगर मिल्स दोस्तों उन्नीस सौ बत्तीस भोपाल सागर चित्तौड़गढ़ में। जेके सीमेंट वर्कर्स निम्बाहेड़ा चित्तौड़गढ़, बोलो भी राज्य का सबसे बड़ा सीमेंट उत्पादक कारखाना जेके सीमेंट निम्बाहेड़ा। ऑप्शन नंबर दोस्तों देख लेना यहाँ एक दो तीन चार आपका सही होगा। चलो आगे आओ, चलो फर्स्ट नंबर ऑप्शन जाएगा यहाँ पे राइट आंसर आपका। चलो आगे हो हो चलो एक मिनट एक मिनट एक मिनट नीचे करो, ये तो करवा दिया, फटाफट फटाफट चलते रहो। हाँ जी देखो, चाय गुजरात में, जूट असम में, चावल वेस्ट बंगाल में, गेहूं उत्तर प्रदेश में। असुमेलित पूछा है दोस्तों, चाय ध्यान देना हमारे पूर्वोत्तर में होती है, तो यहाँ पे चाय नहीं आएगी बल्कि यहाँ मूंगफली आएगी, कपास आएगा, ये आएंगे।
चलो अगली पंक्ति। राजस्थान में प्रमुख सरसों तेल उत्पादक राज्य है। राज्य में सरसों तेल उत्पादक राज्य है। सत्तावन नंबर निकाल लेना, सत्तावन नंबर, सत्तावन नंबर। हाँ जी, देखो निम्नलिखित में कौन सा कर भारतीय संविधान की राज्य सूची के अंतर्गत आता है? बोलो भी ऑप्शन कौन सा होगा? स्टाम्प शुल्क और मनोरंजन शुल्क। बोलो भी आपका राइट आंसर जाएगा डी नंबर। यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा डी नंबर दोस्तों। इनके कमेंट्स क्यों नहीं आ रहे बच्चों के? दे नहीं रहे क्या? अरे क्या हुआ, सदमे में कैसे हो आप लोग? फटाफट। हाँ जी, सदमे में नहीं रहना है, बताओ। हाँ जी, यहाँ पे सरसों उत्पादक पूछा है दोस्तों। सरसों की बात करें तो अलवर और जयपुर, अलवर जयपुर में सर्वाधिक सरसों का उत्पादन होता है। चलो आगे,
उनसठ हो गया सिक्किम बत्तीस क्या ही
ये क्वेश्चन देख लेना, सड़सठ अड़सठ उनहत्तर में भी है ना। चलो हाँ जी आगे बोलो भी, कौन सी नदी अध्यारोपित नदी का उदाहरण है दोस्तों? जाखम, माही, बनास, घग्गर। कौन सा राइट आंसर होगा यहाँ पे? आपका राइट आंसर बनास होगा भी, बनास। चलो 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 चलो। कोपेन के जलवायु वर्गीकरण में राजस्थान के सीकर, नागौर दोस्तों अर्ध शुष्क, अर्ध शुष्क कहें तो एस जाएगा, स्टेपी, स्टेपी के लिए ध्यान देना एस। बोलो भी एस की बात करें, बी एस एच डब्ल्यू कोपेन के द्वारा बताए गए। जनगणना 2011 में जो अनुसूचित जनजाति प्रतिशत की बात करें दोस्तों न्यूनतम है तो ये हमारे राजस्थान के बीकानेर और नागौर वाले पार्ट में आएगा दोस्तों। चलो आगे, उनहत्तर नंबर, सड़सठ अड़सठ, हाँ उनहत्तर। हाँ जी बोलो भी, राष्ट्रीय आय लेखा का वर्तमान आधार वर्ष कौन सा है? बोलो यहाँ पे आरबीआई ने 2004-5 से बदलकर 2011-12 कर दिया गया है दोस्तों। सी नंबर ऑप्शन सही होगा, 2011 और 12। राजस्थान के लिए जल जीवन मिशन योजना बोलो भी कौन सा होगा यहाँ पे? 50-50 दोस्तों ये बता दिया, वैसे 45-45 प्रतिशत का है। पंद्रहवें वित्त आयोग ने सिफारिश की है कि राज्यों की वर्टिकल हिस्सेदारी होगी, बोलो भी 2021-22 से लेके 2025 और 26 होगी दोस्तों। चलो आगे करवा दिया, वो करवा दिया। और इसमें रह गए ना क्वेश्चन, इसमें और है पांच चार क्वेश्चन। बहत्तर नंबर क्वेश्चन निकाल लो, बहत्तर तिहत्तर।
कर रखे हैं
हाँ हाँ, निम्नलिखित में कौन सा सुमेलित नहीं है? जय नारायण व्यास से दोस्तों, जय नारायण व्यास जैसलमेर, जोधपुर, बीकानेर, बीकानेर है नहीं तो दोनों सही है। कंवर सेन गंगानगर, बीकानेर दो ही जिलों को। डॉक्टर करणी सिंह बीकानेर जोधपुर सही है क्या? बीकानेर जोधपुर। चौधरी कुंभाराम गंगा हनुमानगढ़ एक, बीकानेर दो, बीकानेर के बाद चोरो तीन और झुंझुनू चार। बोलो भाई कितने जिले आ रहे हैं? चार। यहाँ पे ऑप्शन में मिल रहे हैं कि नहीं मिल रहा? ऑप्शन हमारा कौन सा सही होगा? चौधरी कुंभाराम सही होगा, क्योंकि चौधरी कुंभाराम जैसलमेर बाड़मेर को लाभान्वित नहीं करती है। पीली क्रांति, पीली क्रांति का संबंध है, बोलो भी नहीं है। सरसों का तो है ही, तिलहन से है, सरसों तिल खाद्य तेल, यहाँ पे चना, चना नहीं होगा, दलहन नहीं होगा दोस्तों। प्रोटीन क्रांति का संबंध आएगा,
सेवेंटी एट नहीं सेवेंटी सेवन सेवेंटी सेवन का करवा
चलो 77 का करवा दिया,
सेवेंटी एट में चलो
77 नहीं करवाया।
नहीं करवाया
हाँ जी, इसका राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन राजस्थान में किस वर्ष प्रारंभ किया गया? बोलो भी 2009-10, 2007-8। आपका राइट आंसर जाएगा 2007 और 8 होगा सही।
सेवेंटी एट
अल्फी मृदा बार बार कहा था दोस्तों, अल्फी सॉल्स मैदानी मृदा, मैदानी प्रदेशों में आपका राइट आंसर होगा यहाँ पे जयपुर। सुंदरी दोस्तों हॉल में वीआईपी हॉल में क्लास लगी थी, बार बार कहा था सुंदरी और मैग्रो जवारीय वनस्पति के पार्ट है और ये आपका राइट आंसर होगा जवारीय वनस्पति दोस्तों।
eighty two eighty four eighty four eighty two
निम्नलिखित में कौन सी झील लोनार महाराष्ट्र में जिसका पानी गुलाबी होता जा रहा है? चिल्का ओडिशा, भीमताल उत्तराखंड, पुलिकट आंध्रा और तमिलनाडु आएगा, कर्नाटक नहीं आएगा दोस्तों। यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा डी। कैप्टिव एनिमल्स की यदि बात करते हैं तो ये जैविक उद्यानों के वन्य जीवों को आमजन संस्था आदि को गोद देना, ये इसका राइट आंसर होगा आपका बी नंबर ऑप्शन सही होगा दोस्तों।
करवा दिया था क्या एट्टी नाइन आपका ये चेक कर लेना एक बार।
कर लेंगे मानसून 2021 दौरान के निम्न में किस जिले में सामान्य से अधिक ज्यादा वर्षा हुई है दोस्तों? राइट आंसर होगा यहाँ पे बांसवाड़ा। अभी आ रहे हैं सर, जुड़े रहिएगा दोस्तों। हाँ जी,
नाइन्टी सेवन नाइन्टी सेवन का और है।
और एक क्वेश्चन और अभी 97,
फिर हंड्रेड का और है।
97 कौन सा सुमेलित नहीं है? पांचना बांध करौली, पांचना बांध गुड्डा बांध बूंदी में, मानसी वाकल उदयपुर में। और यही दोस्तों यहाँ पे सी नंबर ऑप्शन हमारा असंगत है, यहाँ पे हमारा असंगत है दोस्तों।
सौ।
हाँ ये अपना ही है। राजस्थान में सकल राज्य मूल्यवर्धन आधार वर्ष में 2022-21 कीमतों पर 2021-22 में कृषि एवं संबंध क्षेत्र का योगदान है दोस्तों 28.85%।
एक क्वेश्चन मेरा करवा दिया था एट्टी टू तो सारी
राइट आंसर होगा यहाँ पे डी बी।
जयपुर वो संदीप जी को भेज आ जाओ,
हाँ जी,
कितने नंबर थे आपके? एक सौ सोलह थे।
चेक कर लो एक बार कौन सा है वो।
एक सौ सोलह थे शायद। एक सौ सोलह।
हाँ ऊपर निकालो, नहीं नीचे आए, नीचे नीचे करो एक बार, नहीं नहीं नीचे करो आप,
अरे ऊपर ही आएगा। एक मिनट
एक मिनट रुको,
ये रहा।
ये रहा, ये लो। वो ऑप्शन इसका डी था, वो डी चला गया, इसका ऑप्शन नहीं नहीं कंडीशन पूरी बता दी ना, वो इधर वाली साइड में लग गया ना।
बता दो तो बता।
हाँ भाई देखो, एक क्वेश्चन आपका जो ये वाला था जल प्रतिबिंब का था, जो पानी वाला, इसके अंदर आपकी जो कंडीशन थी वो मैंने आपको क्या बताई, ऊपर का नीचे, नीचे का ऊपर। कंडीशन तो एकदम से सही लिख दी थी, लेकिन इधर खड़े थे तो ऑप्शन कई ये सोच ले कि भाई डी था। ऑप्शन आपको खुद को पता है कि ये नीचे से ऊपर, आपको पता है ये कंडीशन कैसी बनेगी, ऊपर से नीचे, मैं बना के गया था ये वाली कंडीशन, ठीक है। अब आपको पता है ऊपर से नीचे, आपको बताया था ऊपर का नीचे और नीचे का ऊपर, तो नीचे वाला पार्ट कहाँ जाएगा, ऊपर। तो ये ध्यान रखना ऑप्शन ए है, ये गलती मत कर देना, ये सोचो कि मतलब ये वाली कंडीशन अपन को यहाँ तक गुरुजी छोड़ के चले गए थे, अपन ऑप्शन डी कर दे, तो ये गलती मत कर देना। क्यों? क्योंकि बी और सी तो डायरेक्ट ही गलत था, लेकिन डी का ये ध्यान रखना सेम कंडीशन है तो ये वाला नहीं आएगा, वो वो इधर ही थे अपन, तो ऑप्शन डी लग गया था, ऑप्शन ए था यहाँ पर, ठीक है। और ये बताओ पेपर कैसा हुआ आपका, सभी का मौसम अच्छा बना था कि नहीं बना था, वो बताइए आप लोग सबसे पहले। अब हमारे अजय देवगन साहब आ चुके हैं, ठीक है, तो अब साइंस में मौसम बनाएंगे आपके जितने भी क्वेश्चन आए थे, और आपको खुद को पता है सेम टू सेम कंडीशन मिली होगी कि वो कंप्लीट पार्ट अपना जो जीके का पार्ट था सौ नंबर का, सौ क्वेश्चन थे ना आपके सामने जीके वाले पार्ट में, उसमें भी देख लो समान कंडीशन जिन्होंने पढ़ी है और जो भी पढ़ा है भाई उनका सबका राइट आंसर हुआ और अच्छे क्वेश्चंस भी बैठे होंगे, ठीक है। बाकी सर आपके साथ जुड़ी रहे, बाकी आपको बता देंगे।
हाँ जी सर, सभी को नमस्कार। तो चलिए साइंस वाले क्वेश्चंस का जवाब देने का प्रयास करते हैं। आशा करता हूं कि आप सभी का पेपर भी सही रहा होगा। वैसे तो पेपर का लेवल बहुत अच्छा आ रहा है, अब देख लो आप हल्के में साइंस को तो बिल्कुल मत लेना, क्योंकि साइंस का लेवल हमेशा अच्छा आता था, है और हमेशा रहेगा। लास्ट ईयर के एलडीसी के एग्जाम्स को भी उठा के देखें तो सबसे हार्ड पेपर साइंस का ही आया था, तो इस बार भी याद रखना साइंस का ही आएगा। ग्रेजुएट के लेवल से, हालांकि देखो ये पेपर जो लेवल आ रहा है साइंस का वो ऑब्वियस सी बात है ग्रेजुएट लेवल का है तो ग्रेजुएट का ही आएगा। अब टेन प्लस टू बच्चे बोलते हैं सेम आएगा, नहीं आएगा। टेन प्लस टू का थोड़ा सा ऑब्वियस सी बात है, ten plus two, ten plus two रहेगा, ग्रेजुएट ग्रेजुएट रहेगा। तो अभी जो लेवल दिया है वो ग्रेजुएट का है, तो टेन प्लस टू में टेन प्लस टू का ही आएगा, लेकिन फिर भी हल्के में नहीं लेना है, अच्छे से पढ़ना। जो भी मैंने पढ़ाया है, जिस विद्यार्थी ने जहां से ही पढ़ा, पेपर को सॉल्व करने के लिए देखो नोट्स का पढ़ना बहुत जरूरी है। नोट्स पहले पढ़ोगे, अब बच्चे मैसेज करके मुझसे बोल रहे हैं कि सर बुक खरीद के पढ़ लें क्या, क्वेश्चंस कॉल कर लें क्या। जब तक नोट्स नहीं पढ़ोगे, जब तक वो याद नहीं होंगे तो क्वेश्चंस कैसे याद कर लोगे बताओ। रट्टा मारना थोड़ी ना है, तो रट्टा मारने से तो पेपर कभी क्लियर होता ही नहीं है। चलिए चलते हैं, सबसे पहला सवाल आपके सामने है, ओजोन के बारे में निम्न से कौन सा कथन सत्य है? ओजोन एक त्रिपरमाणविक रेखीय अणु है।
देखिए त्रिपरमाणविक तो सही है, क्यों? क्योंकि ओजोन का फॉर्मूला होता है O3 और ओजोन का स्ट्रक्चर इस तरह से जाता है, एक सिंगल बॉन्ड होता है, एक डबल बॉन्ड होता है, तो लीनियर नहीं कह सकते। रेखीय लिख दिया, रेखीय पैमाना नहीं आता, इसके बीच में कौन आता है? रेखीय में तो 180 डिग्री का कोण आएगा, यहाँ 180 डिग्री का कोण नहीं आता, तो ये ऑप्शन तो हो गया गलत। ओजोन से ऑक्सीजन का निर्माण एक ऊष्माशोषी अभिक्रिया, ऊष्माशोषी नहीं होती है, ऊष्मा क्षेपी होती है, ऊष्मा का निष्कासन होता है, ये एक एक्सोथर्मिक होती है, तो ये भी ऑप्शन गलत है। ओजोन में दो द्विबंध, दो डबल बॉन्ड नहीं, एक ही सिंगल, एक सिंगल बॉन्ड होता है, एक डबल बॉन्ड, ये भी गलत हो गया। ओजोन का निम्न स्तर वायुमंडलीय प्रदूषक है, बिल्कुल सही बात। तो स्ट्रेटोस्फीयर में जो ओजोन का लेवल मिलता है, मतलब कि जैसे क्या है कि समताप मंडल के बीच में जो समताप मंडल होता है ना अपना, एक ट्रोपोस्फीयर होता है, एक स्ट्रेटोस्फीयर होता है, तो समताप मंडल के जो नीचे की तरफ जो ओजोन होती है ये थोड़ी सी प्रदूषक होती है, तो ये बिल्कुल सही जवाब है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या आ जाएगा? Option D is the correct answer. चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? ये देखिए, ये वैसे आपका साइंस टेक का सवाल है, टेक्नोलॉजी से संबंधित है। अब जैसे आप जानते हो कि टेन प्लस टू में डिफेंस नहीं है, है ना, रक्षा अनुसंधान डिफेंस रिसर्च नहीं है, लेकिन <coughs> सॉरी ग्रेजुएट के लेवल में डिफेंस था, रक्षा तकनीक है, तो उससे संबंधित सवाल है। और मैं हमेशा अक्सर क्लासरूम में भी कहता हूं और आपसे भी कह रहा हूं जो भी सुन रहे हैं, टेक्नोलॉजी के अंदर ज्यादातर करंट से संबंधित सवाल आते हैं। अब ये लास्ट ईयर का सवाल है, क्यों? क्योंकि युद्ध के लिए तैयार पांचवी पीढ़ी का एकमात्र लड़ाकू विमान कौन सा है? लड़ाकू की बात कर रहा है, तो देखो पांचवी पीढ़ी का एकमात्र लड़ाकू जो ये जुलाई 2022 में ही शामिल किया गया था, ये जुलाई 2022 में ही शामिल किया गया था, तो एक तरह से करंट का क्वेश्चन हो गया। चार ऑप्शन दे रखे हैं, देखो लॉकहीड मार्टिन, लॉकहीड मार्टिन दोनों सही है, लेकिन बात यहाँ पर आती है इनमें से कौन सा है, तो एफ ट्वेंटी टू रैप्टर। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब जाएगा option C is the correct answer, Lockheed Martin F twenty two Raptor. चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी जानते हैं, बहुत अच्छा सिंपल सवाल है, कई बार एग्जाम में आ चुके हैं और आप तो जानते ही हो कि इस क्वेश्चन को शायद ही कोई विद्यार्थी गलत करके आया होगा। मधुमक्खी का डंक हो, चाहे ततैये का डंक हो, चाहे बिच्छू का डंक हो, डंक में कौन सा अम्ल मिलता है? डंक में मिलता है फॉर्मिक अम्ल। कौन सा मिलता है? फॉर्मिक अम्ल। और फॉर्मिक अम्ल को किस नाम से जाना जाता है? मेथनोइक अम्ल। तो बिच्छू के डंक में कौन मिलेगा? Option D the correct answer, methanoic बोलो चाहे फॉर्मिक बोलो, फॉर्मूला होता है H C double O H, S C double O H. चलिए अगले क्वेश्चन पे। अब देखो अगला क्वेश्चन थोड़ा सा न्यूमेरिकल आ गया, ग्रेजुएट लेवल है, देखो टेन प्लस टू में भी न्यूमेरिकल आ सकता है, याद रखना। क्या कह रहा है क्वेश्चन? 100 डिग्री सेल्सियस और प्राकृतिक दाब पर 0.1 ग्राम पानी के नमूने को 100 डिग्री सेल्सियस पर भाप में बदलने के लिए चौवन कैलोरी ऊष्मा चाहिए, और यदि उत्पादित भाप का आयतन एक सौ सड़सठ पॉइंट एक है तो नमूने की आंतरिक ऊर्जा। सर इसमें एक ब्लैंक पेपर ऐड हो सकता है क्या? जस्ट एक ब्लैंक पेपर ऐड कीजिए।
देखो इसका मैं सॉल्यूशन आपको कराने का प्रयास करता हूं। देखो इसका फॉर्मूला क्या होता है, डेल क्यू बराबर होता है del U plus del W. अब टेन प्लस टू वाले विद्यार्थी घबरा मत जाना कि सर ये सवाल कहां से आ गया। टेन प्लस टू के अंदर कार्य ऊर्जा ऊष्मा नाम का चैप्टर नहीं है, ग्रेजुएट के अंदर है तो वहां से सवाल आया है। टेन प्लस टू में ऐसा सवाल देखने को आपको नहीं मिलेगा, तो घबराने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ग्रेजुएट में सिलेबस में कार्य ऊर्जा ऊष्मा वर्क हीट एनर्जी वाला चैप्टर शामिल था, तो आंतरिक ऊर्जा इंटरनल एनर्जी का क्वेश्चन यहां से पुटअप कर लिया। चलिए इसका फॉर्मूला था डेल क्यू बराबर del U plus del W. अब उसने क्या पूछा, आंतरिक ऊर्जा, ये होती है आंतरिक ऊर्जा, तो डेल यू का फॉर्मूला क्या बन जाएगा, del Q minus del W. अब आप न्यूमेरिकल देखिए अपने पेपर में, डेल क्यू होता है ऊर्जा में परिवर्तन, ऊर्जा कितनी दे रखी है उसने, चौवन कैलोरी, कैलोरी लेकिन जूल में करना पड़ेगा, एसआई पद्धति में करना पड़ेगा। एक, एक कैलोरी में चार पॉइंट दो जूल होते हैं, तो यहां हमने गुना कर दिया चार पॉइंट दो का, तो ये तो आ गया यहाँ पर जूल में, माइनस डेल डब्ल्यू। अब डेल डब्ल्यू क्या होता है, पी डेल वी होता है, पी क्या होता है प्रेशर, और ये है वॉल्यूम का अंतर, इसको आप करोगे मल्टीप्लाई तो दो सौ छब्बीस पॉइंट आठ जूल के करीब आएगा, और इसको पी कितना हो जाएगा, सर बैक जाना है तो एक बार क्वेश्चन पे देखो, पी कितना दे रखा वन पॉइंट जीरो तेरह गुना दस की घात पांच। चलिए सर आगे, एक पॉइंट जीरो तेरह गुना दस की घात पांच, आगे, हाँ एक पॉइंट जीरो तेरह गुना दस की घात पांच, ये तो आ गया पी का मान। अब डेल we क्या होगा, अभी कितना दे रखा है इसने एक सौ सड़सठ पॉइंट एक, और पहले के कितना दे रखा है जीरो पॉइंट वन, और देखो ये सीसी है, सेंटीमीटर क्यूब है, तो एक सेंटीमीटर में दस की घात दो, तो दस की घात कितना हो जाएगा, माइनस छह हो जाएगा, तो यहां पर हो गया दस की घात माइनस छह, यहां पर कितना हो जाएगा दस की घात माइनस छह। यहां से आंसर कितना आएगा देखो दो सौ छब्बीस पॉइंट आठ, और इसका गुना करोगे तो ये यहां से घटेगा, गुना करोगे आप करके देखना कैलकुलेशन, तो सोलह पॉइंट नौ आएगा। अब इसको सॉल्व करने पर लगभग आंसर आएगा दो सौ नौ पॉइंट नौ, ये करेक्ट आंसर है। अब चार ऑप्शन क्वेश्चन पे जाइए सर, चार ऑप्शंस पे देखो दो सौ नौ पॉइंट नौ का है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, दो सौ नौ पॉइंट नौ के आसपास कौन सा आंसर आ रहा है, दो सौ आठ पॉइंट सात, तो correct answer option D is the right answer. चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। आपको यहां पर मिलान करना है, थोड़ा सा और ऊपर, हाँ अब ठीक है, यहां आपको मिलान करना है। देखो प्राकृतिक बहुलक, चार ऑप्शन दे रखे हैं, बैकलाइट, अमीनो अम्ल, पीवीसी, स्टार्च, तो आप जानते हो प्राकृतिक बहुलक कौन होगा, स्टार्च एवं सेलुलोज, तो यहां तो आ गया डी। ताप दृढ़, ताप दृढ़ थर्मोसेटिंग की बात कर रहा है, इनमें से मैंने आपको थर्मोसेटिंग कौन पढ़ाया था, बैकलाइट, तो ये आ गया ऑप्शन ए में। प्रोटीन, प्रोटीन मैंने लिखाया है कई बार आपको, अमीनो अम्ल के बहुलक होते हैं, पोषण के अंदर भी लिखाया था अमीनो अम्ल का बहुलक भी, तो यहां पर आ गया ऑप्शन बी। ताप सुघट्ट, ताप सुघट्ट मतलब ताप सुनम्य, थर्मोप्लास्टिक, थर्मोप्लास्टिक में कौन आएगा यहाँ, पीवीसी, ऑप्शन सी, तो ये आ गया सी, तो डी ए बी सी। चलिए सर ऑप्शन पे D A B C, D A B C कहां मिलेगा देख लेते हैं, डी ए बी सी ये गया देखो, डी डी ए बी सी, यही आ रहा है ना अपना डी ए बी सी, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option is the right answer. Backlight में कौन चल जाएगा अपना? अभी बस ये याद रखना, गलती ना हो, डी ए बी सी अपना आंसर था। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला one one one, ethylene glycol, ethylene glycol, ethylene glycol की बात कर रहा है। एथिलीन ग्लाइकोल, एथिलीन ग्लाइकोल क्या होता है? ग्लाइकोल क्या होता है? OH और OH, एथिलीन का, एथिलीन का मतलब CH2 का होल ट्वाइस, ये होता है एथिलीन ग्लाइकोल। एथिलीन ग्लाइकोल कहाँ काम आता है? ट्यूबलेस टायरों के पंचर बनाने में, या प्रतिहिम एंटीफ्रीज में, खाद्य परिरक्षकों के रूप में, या डिटर्जेंट के निर्माण में। तो बताइए चार ऑप्शन में से कौन सा आंसर सही होगा? याद रखना एथिलीन ग्लाइकोल ज्यादातर एंटीफ्रीज प्रतिहिम काम आता है, इतनी जल्दी जमने नहीं देता है। करेक्ट आंसर ऑप्शन बी। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? पानी की स्थायी कठोरता को दूर करने के लिए किसका उपयोग करते हैं? पानी की स्थायी कठोरता, अब देखो ये तो ब्लीचिंग पाउडर है, ये तो कीटनाशी हो गया, NaCO3 baking soda हो गया, ये एंटासिड की तरह काम करेगा, CaSO4 twice of H2 gypsum होता है, ये भी कीटनाशी है, खाद उर्वरक में काम आता है। पानी की स्थायी कठोरता, ये भी मैंने साफ साफ लाइन लिखाई है, जब धातु के चैप्टर में लास्ट में जब नोट लिखाता हूँ तो नोट के अंदर एक लाइन लिखी होगी, देखना रजिस्टर के अंदर, पानी की स्थायी कठोरता को दूर किससे करते हैं? सोडियम कार्बोनेट, धावन सोडा। किससे करते हैं? सोडियम कार्बोनेट, धावन सोडा। इस क्वेश्चन का सही जवाब option A is the correct answer. Genetic engineering में प्रयुक्त होने वाला सामान्य जीवाणु, कई बार मैंने आपको लिखाया था जेनेटिक इंजीनियरिंग के अंदर एक मैंने आपको एक लाइन लिखाई थी, एक परिभाषा, प्रतिबंधित endonuclease enzyme, restricted endonuclease enzyme, जिसको रासायनिक चाकू या आ, बोलते ना आणविक कैंची या रासायनिक चाकू, केमिकल नाइफ या मॉलिक्यूलर सीजर के नाम से जाना जाता है। अब मैंने यहां पर यह भी लिखाया था कि ये एंजाइम, ये डीएनए कहां से प्राप्त करते हैं? ई कोलाई जीवाणु। क्यों? क्योंकि सबसे सामान्य जीवाणु जो जेनेटिक इंजीनियरिंग में काम आता है वो एस्चेरिचिया, एस्चेरिचिया जीवाणु होता है, ई कोलाई बैक्टीरिया होता है। इस क्वेश्चन का सही जवाब option C is the correct answer. चलिए, इम्यूनोस इम्यूनोसप्रेसेंट प्रतिरोपी अंगों को प्राप्तकर्ताओं में अस्वीकृत होने से रोकते हैं। चार ऑप्शन है, एस्पिरिन है, थ्रोम्बिन है, कैल्सिटोनिन है, साइक्लोस्पोरिन है। तो यहां पर देखो अस्वीकृत होने से कौन रोकेगा, तो आपको याद रखना है साइक्लोस्पोरिन करेगा। कौन करेगा? टेट्रासाइक्लिन या साइक्लोस्पोरिन। तो option D is the correct answer हो जाएगा, साइक्लोस्पोरिन। ठीक है, वैसे एक और होता है, मैं लिख देता हूं, अगर लिखना हो तो आपको, टैक्रोलाइसम भी होता है, टैक्रोलाइसम भी होता है। टैक्रोलाइसम तो ऑप्शन में है नहीं, साइक्लोस्पोरिन है, तो क्वेश्चन का सही जवाब option D is the correct answer. चलिए अगले क्वेश्चन पे, एक अभिक्रिया दे रखी है, लवण की पहचान करनी है, तो आप सीधे सीधे देख सकते हो। देखो ओ एच और एच मिलकर तो क्या बन गया एच टू ओ, यहां से बचा क्या एस ओ फोर, यहां से क्या बचा एन एच फोर, ये आ गया एन एच फोर, यहां से आया एस ओ फोर, एस ओ फोर होता है माइनस टू, तो टू चला गया, ये होता है प्लस वन, तो एन एच फोर का whole twice S O four, option A is the correct answer. तो ये तो थे आपके साइंस के संबंधित सवाल, ठीक है। तो ये दस सवाल थे, अच्छे लेवल के सवाल थे, याद रखना। अब हमें इसमें इंग्लिश के क्वेश्चंस और टिक करने हैं, ठीक है ना। तो इंग्लिश के क्वेश्चंस भी मैं आपको आंसर टिक करके दे देता हूं, आप चेक कर लीजिए। चलिए 141 नंबर का क्वेश्चन है, अभी निकलवाता हूं मैं।
आप ही लिखिए।
चलिए इंग्लिश वाले आंसर्स मैं आपको टिक करवा देता हूँ, सर ने आंसर्स भेजे हैं। तो जैसे one four one, one forty one पे है क्वेश्चन नंबर पहला इंग्लिश का 141।
आंसर लगाएँगे।
हाँ आंसर, आंसर लगाना, आंसर देखो 141, in India traditional the doctors are being guided mainly by which of the following. Answer दे रखा है इसमें प्रोफेशनल एथिक्स। इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा प्रोफेशनल एथिक्स। ये कहां से आएगा सर? ऑप्शन ए 141 का आंसर आप ऑप्शन ए टिक कर लीजिएगा। 142, choose the word which is most opposite in the meaning of the word concerned and used in the passage. तो 142 का आंसर दे रखा है indifferent. Option B is the correct answer, indifferent. चलिए अगले क्वेश्चन पे 143 का आंसर दे रखा है इंप्लाइज। इसका आंसर आप चेक कर लीजिएगा। चेक करना मतलब आप अपना <laughs> चेक कर लीजिएगा, ये तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी इंप्लाइज। 144 का आंसर है ऑप्शन डी। फर्स्ट में आएगा डी, सेकंड में सी, थर्ड में ए, फोर्थ में बी। इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी। चलिए 145 नंबर का क्वेश्चन का आंसर जो रहेगा यहाँ पर है ना, give one word substitute for पूछा गया है, where minimum needed for survival की बात कर रहा है, तो यहाँ पर सबसिस्टेंस आंसर आएगा। Option D is the correct answer, subsistence answer आएगा, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर बता रहा है सर, सर ने बताया है। 146 का आंसर होगा ये मेरे पिता ने कल मेरे लिए एक जोड़ी जूते खरीदे। Choose the correct English translation of the given sentence. तो इसका आंसर जो जा रहा है वो जा रहा है my father bought me a pair of shoes yesterday, my father bought me a pair of shoes yesterday. Option B. इस क्वेश्चन का 146 का आंसर होगा option B. 147, choose the correct answer from the given option. Ravi said I will bring the book tomorrow, तो इसका आंसर जाएगा option B. Ravi inform that he would bring the book the next day, Ravi inform that he would bring the book the next day. Option B correct answer जाएगा। 147 का ऑप्शन बी टिक कर लीजिएगा। 148, choose the one which best expresses the meaning of the given word. 148, ठीक है, इसका आंसर बता रहे हैं sir emanate, option A correct answer होगा एमिनेट। चलिए 149, choose the correct from the given options. Why did they pull down the building, change the voice, voice change करनी है तो इस क्वेश्चन का सही जवाब सर ने भेजा है option D. Why was the building pull down, why was the building pull down, option D is the correct answer. और ये रहा आपका इंग्लिश का लास्ट अंतिम सवाल, choose the alternative which best expresses the meaning of the item phrasal.
फ्रेज क्या दे रखा है, स्टील समवन्स थंडर। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब दिया जा रहा है to take credit for something, to take credit for something which someone else did. तो इस क्वेश्चन का सही जवाब दिया है सर ने ऑप्शन डी। ठीक है, तो ये इंग्लिश के हैं जो मैंने आपको डायरेक्ट आंसर टिक कर दिए हैं। अब आप मैच कर लीजिएगा कितनों का सही है कितनों का गलत है, और मैं आशा आपसे ये करता हूं। तो देखिए मेरा बार बार आपसे कहना यही है, सबसे पहले जो भी जहां से भी आप पढ़े हो, जिस भी सर ने पढ़ाया है, मान लो साइंस मैंने आपको पढ़ाई है, जो भी विद्यार्थी यहाँ जुड़े हुए हैं अगर Pathshala Classes के हैं, तो ध्यान रखिएगा नोट्स को रेफरेंस में सबसे पहले लेना है, क्योंकि नोट्स अगर आपके दिमाग में नहीं है तो आप कितने क्वेश्चंस को रट लो, केवल क्वेश्चन रटने से तो कुछ नहीं होगा। अगर क्वेश्चन को हल्का भी घुमा दिया, एक ऑप्शन भी चेंज कर दिया, तो आपको घबराहट पैदा होना तो तय है और आंसर तो गलत होगा ही होगा। तो केवल क्वेश्चन पढ़ने से कुछ नहीं होता बेटा, जब तक बेस नींव अगर तैयार नहीं होगी तो मकान कैसे खड़ा करोगे, वो तो गिरना, वो तो ढहेगा ही ढहेगा। तो पहले नोट्स पढ़ो, समय निकालो, और टेन प्लस टू के लिए अभी पूरा आपके पास में लगभग मान के चलो अभी तक तो एग्जाम की डेट जो भी है एक महीना तो मान के चलो कम से कम आपके हाथ में है ही, तो पढ़ना शुरू कर दो, अभी भी वक्त है, जो अभी भी मेहनत कर लेगा नैया पार लगा देगा। क्यों? क्योंकि ज्यादातर आपने देखा होगा सब सर ने क्वेश्चंस कराए आपके सामने है, प्रत्यक्ष को प्रमाण की कोई आवश्यकता तो है नहीं, है ना, सब आपके नोट्सों से ही आ रहे हैं, पढ़ो अच्छे से, ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।